मैं तो भाई थक गई। Welcome back to my channel guys. चलिए इस नए पार्ट को एक न्यू फैन फिक्शन को स्टार्ट करते हैं और मेरी हर एक फैन फिक्शन ओमेगा वर्स ही होती है गाइस। ओके, तो चलिए एक हिस्टोरिक फैन फिक्शन स्टार्ट करते हैं। तो हमारी कहानी की शुरुआत होती है कि एक ओमेगा एक काली रात की अंधेरी में एक घर के सामने खड़ा हुआ है और घुटने में बैठा हुआ है और वो एकदम मतलब बारिश में भीग चुका है और उसका मतलब उसका तो एकदम बुरी हालत है। कोई भी उसको मतलब क्या बोलते हैं, उसकी बाल भीग के, कपड़े भीग के एकदम मतलब पूरा का पूरा मैस होके रखा हुआ है, क्योंकि उसका अल्फ़ा हस्बैंड उसे पनिश कर रहा है और वो एकदम शिवर कर रहा है। उसको एकदम मतलब बोलते हैं ना, एकदम एक टॉर्चर वाली फीलिंग आ रही थी। सब लोग उसे सिर्फ और सिर्फ कुछ डिसिपल्स वहाँ से जा रहे थे तो वो देखते हैं और अपना सर घुमा के बोलते हैं, इनकी इतनी बदकिस्मती है कि ये हंगुनजुन के हस्बैंड है, क्योंकि हाँ हंगुनजुन लैंसन एक अल्फ़ा गुसू का सेकंड प्रिंस और जो ओमेगा वहाँ पे अपने घुटनों में बैठा हुआ है वो जियांग सेक्ट का सबसे छोटा बेटा वी वुशियान है, जो लोग उससे हर वक्त गुसू के लोगों से हर वक्त ताना सुनाते हैं, हर वक्त, क्योंकि गुसू में जियांग मतलब जियांग चैन के मतलब जियांग फैमिया के गलती की सज़ा विंग को मिल रही थी, क्योंकि जियांग फैमिया ने मतलब लेंस के साथ एक डील की थी, मतलब एक सौदा किया था जो उन्होंने पूरा नहीं किया। जी जी उस उन्होंने वो सौदा पूरा नहीं किया है, इसी वजह से गुसू को बहुत ज़्यादा मतलब मान मतलब उसको लॉसेस होते हैं और उसकी डिसिपल्स के कुछ भागों को मरना भी पड़ता है। तो इसीलिए मैं लैंसन ने लैंसन एक क्रूअल अल्फ़ा है, क्योंकि वो एक कोल्ड हार्टेड पर्सन है और किसी के साथ वो अटैच नहीं होता, उसे सिर्फ युद्ध में जाना होता है। और उसका बड़ा भाई लैन शिचेन गुसू का राजा है, राजा बोल सकते हो आप, मतलब क्या बोलते हैं, लैक सेक्ट लीडर है, राजा एक टाइप का बोल सकते हो, सेक्ट लीडर है।
सेक्ट लीडर है और वो एक सेनापति है, वो सेना को लीड करता है। सेना की हर एक भाग दौड़ लैंसन संभालता है। लैंसन का गुस्सा बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। अगर लैंसन को एक बार गुस्सा आ गया तो वो सब कुछ तबाह कर सकता है। और जियांग फैमिया की गलती की वजह से लैंग सेक्ट को बहुत ज़्यादा ही नुकसान का सामना करना पड़ता है। तो इसीलिए लैंसन ने विंग से ज़ोर ज़बरदस्ती शादी की है, क्योंकि वो लैंसन को मतलब जियांग मतलब जियांग सेक्ट को बहुत ज़्यादा ही हार्म करना चाहता है और जियांग फैमिया को हार्म करना चाहता है। उसे समझाना चाहता है कि अगर अपनों को चोट लगती है तो कैसा लगता है, क्योंकि लैंसन अपने सेना के लोगों को बहुत प्यार करता है, वो उसके लिए उसकी फैमिली है और उसने जियांग फैमिया की गलती की वजह से उसकी फैमिली को चोट पहुंची है और उसकी फैमिली से कुछ मेंबर्स नहीं है। तो इसीलिए लैंसन ने जियांग सेक्ट जाके जियांग फैमिया के गर्दन में तलवार रख के विंग से शादी की थी और विंग को हर वक्त टॉर्चर करता था। तो विंग सोच रहा था कि उसकी लाइफ जियांग सेक्ट में कितनी खुशहाल थी। हाँ, वो जियांग सेक्ट का ओमेगा था, ओमेगा सन था, सबसे छोटा ओमेगा सन। और उसकी शिजे और उसकी बड़ा भाई दोनों ही अल्फ़ा थे, कोई भी ओमेगा नहीं था जियांग सेक्ट में राजकुमार की तरह। विंग ही उस जियांग क्लैन के सेक्ट लीडर के सात पुश्तों में एक ओमेगा हुआ था और वो एक रियल ओमेगा था जो किसी को नहीं पता था। उसके अंदर हिडन कुछ शक्तियाँ थी जो उसके अठारह साल के उम्र मतलब उसके फर्स्ट एज के बाद उसे समझ में आएगी। लेकिन उससे पहले जब वो सोलह साल का था तभी लैंसन जाके उसकी जियांग सेक्ट में हमला बोल दिया। उसे कुछ नहीं पता, वो तो एक मस्त मौला बच्चा था। उसकी मॉम डैड, उसके भाई भा, भाई बहन उसको कुछ नहीं बताते थे क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। और जियांग सेक्ट एक खूब बहुत छोटा सेक्ट नहीं था, मतलब बहुत बड़ा सेक्ट भी नहीं था, बहुत छोटा सेक्ट भी नहीं था, बोलते हैं ना मतलब बीच का मिडिल क्लास बोल सकते हो आप, मिडिल क्लास सेक्ट था। तो वहाँ के कुल प्रमुख जियांग मतलब क्या बोलते हैं सेक्ट लीडर जियांग थे और मतलब वहाँ की महारानी थी मैडम you, और उनका दो तीन बे दो बेटा एक बेटी और उनका खुशहाल फैमिली था। और उन्होंने लैंड सेट को वादा किया था उन्हें क्या बोलते हैं उसको मदद पहुंचाने के लिए, लेकिन उनका मदद नहीं पहुंचा था। तो इसीलिए लैंड सेट को बहुत ही थोड़ा सा हानि हुआ था। तो इसीलिए लैंसन ने उसके गुस्से में लैंसन विंग को ज़ोर ज़बरदस्ती शादी की थी। और विंग सोच रहा था कि वो एक मस्त मौला बच्चा था। एक दिन एक इंसान आया और उसके सेक्ट में हमला कर दिया। उसके मम्मा पापा भाई और शिजे की गर्दन में तलवार रखी उससे शादी की। उससे शादी तो की, लेकिन उसे टॉर्चर करने के लिए, क्योंकि वो मैं उसके पापा को टॉर्चर करना चाहता था। लैंसन को पता चला कि जियांग फैमिया उसके छोटे बेटे को ऊपर जांच रखते हैं, तो इसीलिए उसने उसे पता चला कि उसका छोटा बेटा एक ओमेगा है। तो उसने इसीलिए प्लान बनाया कि उसे हर वक्त उसे टॉर्चर करेगा और सबको बताएगा कि लैंस के साथ धोखा करने में लैंस क्या सज़ा देते हैं। वो एक सेट करना चाहता था लोगों के दिमाग में कि लैंस के साथ गद्दारी करोगे तो इससे भी बुरा मैं करूँगा, ऐसा वो सोच मतलब सबको बताना चाहता था वो लैंसन। तो लैंसन ये सब सबको बताना चाहता था। और लैंसन जब विंग को शादी करके ले आया था तो मैं मतलब लैन कुरन तो इतना गुस्सा हो गए थे और लैंसन को थप्पड़ मारते हुए बोलते कि तुम उनको मतलब धमकी दे सकते थे, कुछ कर सकते थे, उनको हमारे अंडर ला सकते थे, लेकिन तुमने एक बेगुनाह को, मुझे पता है कि उसके पिता ने गलती की है, लेकिन इसने कोई गुनाह नहीं किया, ये इस राजपाट से बहुत दूर रहता है, क्योंकि जियांग फैमिया और लैन कुरन बहुत अच्छे दोस्त थे। उन्हें पता था कि विंग कितना ज़्यादा मतलब हंसमुख बच्चा है और विंग को बहुत पसंद भी करते थे। वो चाहते थे कि या फिर शिचन या फिर लैंसन शादी करे। और हाँ, उनके नेफ्यू ने उनकी बात मानी, मतलब उनके दिल की बात सुनी, लेकिन ज़ोर ज़बरदस्ती से, और जो वो बिल्कुल भी नहीं चाहते थे।
तो ना मैडम मतलब लैन कुरैन विंग को बोलता है विंग तुम ठीक हो, क्योंकि विंग का ना मतलब चीख एकदम रेड रेड हो गया था। हाँ, लैंसन ने उसे थप्पड़ मारा था क्योंकि लैंसन के सामने विंग सिर्फ रो रहा था, उस आवाज़ करके भी नहीं रो रहा था, सिर्फ उसकी आंखों से पानी निकल रहा था। तो इसीलिए लैंसन को एक इरिटेशन होती है और वो थप्पड़ मार देता है। और विंग को थप्पड़ मारने के बाद ना विंग ना बहुत ही ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है और उसने ज़िंदगी में किसी ने भी उससे ऐसे बात तो दूर की बात है, किसी ने उसके ऊपर चिल्लाया भी नहीं था और अभी इस इंसान ने उसे थप्पड़ मारा। मतलब उसका मतलब उसका पूरा ज़िंदगी ना मतलब घूम रहा था, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था वो करे तो करे क्या। तो ना वो एकदम चुप हो जाता है और वो ना एकदम से बेहोश हो जाता है क्योंकि उसको ऐसे मतलब सिचुएशन में पड़ने की आदत थी नहीं, तो इसीलिए ना एकदम वो बेहोश हो जाता है। और बेहोश हो जाने के बाद ना लैंसन विंग को गोद में लाया था। तो लैन शिचन लैन कुरन ना लैंसन से इतना गुस्सा थे और लैन शिचन बोलते अगर तुमने उसे थोड़ा सा भी चोट पहुंचाया ना लैंसन तो I swear मैं तुम्हें बहुत पनिश करूँगा और तुम्हें मैं बता दे रहा हूँ, आधी अधूरी बात जान के कभी भी फैसले नहीं करते, तुम्हें बहुत सोच समझ के फैसले लेने चाहिए लैंसन, पहले तहकीकात करो कि ये सच है या नहीं। तो लैंसन बोलता है कुछ भी सबूत नहीं मिल रहा है अंकल। तो बोलता है सबूत नहीं मिल रहा है, अगर वो करते तो सबूत थोड़ा सा भी होता, सच्चाई कभी नहीं छुपती लैंसन, मैं तुम्हें बहुत अच्छे से बता रहा हूँ, ऐसा मत करना कुछ भी कि बाद में तुम्हें रिग्रेट हो। तो ना लैंसन नवीन को अपनी गोद में लेके वो जिंगशी की तरफ चला जाता है और जिंगशी की तरफ जाने के बाद ना लैंसन सोचने लगता है क्या वो सच में क्या कुछ ने गलती की है, तो फिर ना बोलता है नहीं। और उस दिन से लैंसन हर रोज़ विंग को कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ तो करता ही रहता, वरना उसे मतलब कान पकड़ के खड़ा रहता एक टांग पे, या फिर उसे कोल्ड पॉन में बहुत देर तक भिगा के रखता, या फिर उसे मतलब बहुत ज़्यादा टॉर्चर करता, उसे बहुत सारा काम करवाता, पूरे फैक्ट्री मतलब पोछा लगवाता या फिर कुछ भी, उसे बहुत ज़्यादा टॉर्चर करता। और अभी उसे विंग को बारिश में बाहर बैठ मतलब बाहर घुटनों पे बैठा हुआ था और वो बहुत देर से घुटनों पे बैठा हुआ था, तो उसके घुटनों से ना भी खून निकल रहा था।
तो ना विंग और नहीं सह पाता और वहाँ पे बेहोश हो जाता है। और लैंसन जब देखता है कि विंग बेहोश हो गया है तो उसके पास जाता है और देखता है कि वहाँ पे ब्लड ब्लड ही हो रहा था और पानी में। तो ना वहाँ पे लैंसन विंग को अपनी गोद में लेता है, विंग के कपड़े चेंज करता है और हीलर को बुलाता है। हीलर उससे मेडिसिन देता है और यार पति पत्नी है तो वो चेंज करवा ही सकता है। तो विंग का कपड़े चेंज करवा के, लैंसैक में ज़्यादा ओमेगास थे नहीं तो अभी वो इतनी रात को किसे बुलाने जाएगा, इसीलिए लैंसन ने ही कपड़े चेंज कर ले दिए और हीलर्स को बुलाया। हीलर्स उसे देखा तो ना वो हीलर लैंसन को देखता है और बोलता है कि आपसे मतलब आपको बोलने का हक तो नहीं है राजकुमार, लेकिन मैं फिर भी बोलूँगा, इन्हें इतना चोट मत पहुँचाइए, ये वैसे ही बहुत वीक है और ये और वीक होते जा रहे हैं, अगर इन्हें कुछ हो गया तो। तो लैंसन बोलता है तुम्हें इस बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है, तुम जाओ। तो लैंस बीइंग वो हीलर बोलता है राजकुमार देखिए, मैं नहीं जानता कि आपने इन्होंने अब इन्होंने क्या किया है और आप क्यों ऐसा कर रहे हो उनके साथ, लेकिन जितना तकलीफ़ आप उन्हें दूर दे रहे हो, उनकी बॉडी मुझे नहीं लगता और ज़्यादा सरवाइव कर पाएंगी। और इनकी बॉडी अगर अभी इन्हें हर वक्त आराम करना होगा, अगर इन्होंने थोड़ा सा भी कुछ किया तो इनकी जान को ख़तरा हो सकता है, इनकी जान भी जा सकती है। तो ना लैंसन शॉक्ड हो जाता है, बोलता है इसके पास गोल्डन कोर नहीं है। तो डॉक्टर बोलता है गोल्डन कोर होने से ही सब कुछ नहीं होता है सर राजकुमार, बहुत कुछ है जो आप नहीं जानते। इनकी गोल्डन कोर तो है और ये ज़िंदा भी रह सकते हैं, लेकिन इनकी बॉडी बहुत वीक है, इनके दिल में बहुत प्रॉब्लम है, इनका हार्ट का प्रॉब्लम है। अगर इन्होंने को आप टॉर्चर करना बंद नहीं किया और इन्हें मेडिसिन नहीं दी गई तो ये ज़्यादा दिन ज़िंदा नहीं रहेंगे। और आप ज़्यादा समझदार हैं, आप मुझसे ज़्यादा जानते हैं औषधि के बारे में, तो मैं एक बार बोलूँगा आप इन्हें चेक कीजिए, फिर आपको समझ आ जाएगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ आपको, और मैं कुछ झूठ बोल रहा हूँ या फिर बना के बोल रहा हूँ, ये कुछ भी नहीं है। आप खुद एक वैद्य हैं, आपको औषधि का बहुत अच्छा ज्ञान है और आपको सब कुछ पता भी है, तो आप एक बार उन्हें ज़रूर चेक कीजिएगा। तो ऐसा बोल के ना वो हीलर वहाँ से चला जाता है। तो लैंसन ना थोड़ी देर सोचता है और वो बोलता है चेक करने में क्या जाता है, अगर डॉक्टर मतलब हीलर अंकल के हुए तो तो मैं चेक कर लेता हूँ। तो ना विंग को वो पूरी तरह चेक करता है, उसकी एक नीली रोशनी निकालता है जैसे वो करता है, और ना विंग को फुल बॉडी चेकअप करता है। तो उसे फिर पता चलता है कि हाँ विंग को हार्ट का प्रॉब्लम है और अगर उसे ऐसे ही ट्रीट किया जाएगा तो और अभी उसे हर वक्त बेड पे सोया हुए होना ही होगा। तो ना लैंसन चौंक जाता है और बोलता है कि ये इंसान अभी तक मेरे सारे चीज़ों को कर रहा था, इसकी बॉडी और नहीं ले रही है, लेकिन फिर भी ये इंसान बिल्कुल भी नहीं टूटा, बिल्कुल भी मुझे एक बार भी नहीं बोला। तो ना लैंसन नवीन को देखने लगता है और उसके लिए औषधि बनाने के लिए चला जाता है। तो ना थोड़ी देर मतलब सुबह होती है और विंग को बहुत बुखार होता है और उसने दो दिन से ठीक से कुछ नहीं खाया, क्योंकि लैंसन ने उसे सिर्फ काम पे काम, यहाँ पे काम, वहाँ पे काम, यहाँ पे काम करता रहता था, उसे खाने का वक्त नहीं था। तो इसीलिए ना वो बहुत ही ज़्यादा ही वीक हो गया था। तो वो ये थोड़ा थोड़ा आँखें खोलता है तो लैंसन उसे ना उठा के सूप पिलाता है, पिलाने लगता है। उसे विंग को लगा कि कोई डिसिपल होगा कि उसे सूप पिला रहा है। विंग को लैंसन सूप पिला रहा था और विंग को लगा था कोई डिसिपल उसकी मदद कर रहा है। तो ना वो मतलब थोड़ा सा कंफर्टेबली वहाँ पे उस डिसिपल के बाहों में हो जाता है। तो ना फिर विंग को अचानक से अचानक से ना मतलब वो लैंसन का स्मेल हिट होता है। तो ना विंग घबरा के उठ जाता है और ना वो मतलब लैंसन से दूर होने लगता है। तो लैंसन बोलता है क्या हुआ, ऐसे दूर क्यों गए तुम? तो ना विंग अपना सर नीचे कर लेता है और बोलता है कि मुझे ना माफ़ कर दीजिए राजकुमार, मैंने मैंने जानबूझ के कुछ नहीं किया। मतलब वो ना बहुत ज़्यादा डर रहा था लैंसन से। और लैंसन लैंसन बोल रहा था ठीक है अभी सूप पी लो। तो ना विंग बोलता है आप मुझे दे दीजिए, मैं सूप पी लेता हूँ, आपको परे, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो लैंसन बोलता है मैंने क्या बोला है तुमने सुना, मुझे गुस्सा मत दिलाओ वरना बहुत बुरा हो जाएगा। तो ना विंग अपना सर नीचे कर लेता है और लैंसन उसे सूप पिला देता है। वहाँ पे ना एक डिसिपल आता है, बोलता है राजकुमार आपसे कुछ बात करनी थी, आपसे कोई मिलने आया था और वो बोल रहा था कि वो आपसे ही मिलेगा। तो ना लैंसन बोलता है हम्म तुम जाओ मैं आता हूँ। तो लैंसन ऐसा बोल के ना वो बोलता है ये सूप पूरा का पूरा फिनिश करना, ठीक है। तो ना विंग अपना सर हाँ में हिलाता है और बोलता है जी जी मास्टर, ऐसा बोल के ना अपना सर हिलाता है। तो लैंसन वहाँ से फिर चला जाता है और उसका डिसिपल फिर ना एक डिसिपल ओमेगा डिसिपल विंग के पास आता है। तो विंग को बोलता है कि आपको कुछ, फिर विंग बोलता है मुझे ना थोड़ा सा नहाना है, मुझे बहुत अजीब लग रहा है, मुझे अच्छा फील नहीं हो रहा है, क्या आप मेरी मदद करोगे? तो वो डिसिपल बोलता है कि मैं आपकी मदद के लिए ही हूँ, जिन लैंड फुरन आप ज़्यादा स्ट्रेस मत लीजिए, आप आप काम रहिए, don't worry, आपके साथ मैं हूँ। तो ना विंग अपना सर हाँ में हिलाता है। फिर वो डिसिपल ओमेगा डिसिपल विंग को बाथरूम लेके जाता है और विंग को बाथ देने लगता है। तो बाथ दे रहा था, विंग को बहुत तकलीफ़ हो रही थी, वो बहुत धीरे धीरे मतलब अपने कपड़े खोलता है, फिर बाथ टब पे जाता है और उसके नहाने के वार्म वाटर, वहाँ पे बहुत सारे हर्ब भी थे जो विंग के पेन को कम करने के लिए उस डिसिपल ने लगाए थे। तो लैंसन ना अपने मतलब जो उसको एक खबरी आया था जिसको वो उसके पास जाता है और बोलता है क्या है, क्या पता चला। तो ना वहाँ पे लैंसन को खबरी बताता है कि जियांग जियांग क्लैन की इसमें कोई गलती नहीं थी, जियांग क्लैन ने भेजा था लेकिन दूसरे क्लैन ने उसके मदद को ऐसे ही मतलब दूसरी तरफ भेज दिया था और गलतफहमी पैदा कर दी लेंस और जियांग्स में। फिर लैंसन बोलता है इस सब में किसकी ज़्यादा गलती थी? तो बोलता है जिन्स और वेंस की ज़्यादा गलती थी, नहीं इसको कुछ पता नहीं था, लेकिन जीन्स और लेंस वेंस ने मिल के जियांग क्लैन पे हमला करने के लिए ये सब किया था। वो चाहते थे कि वो जियांग क्लैन को अपने अंडर ले ले। अगर लेंस अगर लेंस के साथ जियांग्स का झगड़ा हो जाता है तो वो उनका बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा, वो अपने अंडर जियांग्स को ले सकते हैं। तो ना लैंसन बोलता है ओ तो वो हमें यूज़ करना चाहते थे। तो ना लैंसन एक टेरिबल सी स्माइल देता है और बोलता है कि अगर कोई भी जियांग्स के ऊपर उंगली रखता है तो उनका सर काट दो।
ऐसे घोषणा कर दो। फिर ना वो डिसिपल अपना सर हाँ में हिलाता है और दूसरी तरफ लैंसन को तुरंत हिट होता है कि उसने विंग के साथ क्या किया। अभी उसने विंग के साथ ज़बरदस्ती शादी की, उसे इतना ज़्यादा टॉर्चर किया, तो इसीलिए ना विंग लैंसन को तुरंत ही रिग्रेट होता है और वो ना भाग के अपने कमरे में जाता है। अपने कमरे में जाने के बाद विंग को ढूंढने लगता है। फिर वो डिसिपल बाहर था तो ना डिसिपल बोलता है कि यह लैंड फॉरेन अभी बात ले रही है। तो ना लैंसन क्या करता है, बाथरूम में चला जाता है। तो ना विंग वहाँ पे रिलैक्स हो रहा था क्योंकि उसका बॉडी बहुत पेन कर रहा था, उसकी तबीयत ख़राब थी और उसकी मेंटल हालत भी और उसकी फ़िज़िकल हालत भी अभी स्टेबल नहीं थी। तो ना विंग वहाँ बैठ के रो रहा था। तो ना वहाँ पे लैंसन जाता है और विंग को रोता हुआ देखता है। तो ना लैंसन विंग को जब भी किसी की आहट होने आहट सुनाई दी कि उसके वॉशरूम में कोई आया है, तो ना वो अपनी आंखें खोलता है और देखता है कि लैंसन, और लैंसन को देख के ना वो डर जाता है और बोलता है मास्टर आपको कुछ चाहिए क्या, आप, आप, आप आपको क्या चाहिए, मैं अभी पिलाता हूँ। तो ना वो बहुत घबरा रहा था। तो ना लैंसन उसके पास जाता है, बोलता है शांत रहो, ज़्यादा बात मत करो। ऐसा बोल के ना लैंसन उसे बिठाता है। लैंसन बिठाने के बाद ना विंग को बिठाने के बाद लैंसन क्या बोलते हैं उसको गाइस, सॉरी हाँ, लैंसन उससे बोलता है तुम बैठे रहो। तो ना वो अपनी शक्तियों से एक ऊर्जा बाहर निकालता है और विंग के पानी में छोड़ देता है। और विंग को ना तब बहुत अच्छा लग रहा था, उसे इतना अच्छा लग रहा था कि वो बता नहीं सकता कि उसे कितना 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 अच्छा लग रहा था। तो ना लैंसन बोलता है अच्छा लग रहा है। तो विंग ना अपना सर हाँ में हिलाता है और बोलता है हम्म, तो बोलता है हम्म अभी दर्द कम हो रहा है। तो विंग हाँ बोलता है। तो बोलता है तुम्हारा मुंह है, तुम बातें कर सकते हो। तो ना विंग बोलता है आपने ही तो मुझे बोला कि मैं बात नहीं कर सकता। तो ना लैंसन को याद आता है कि हाँ जब उसने सज़ा दी थी तो विंग को बोला था उसकी एक आवाज़ भी उसे नहीं आनी चाहिए, अगर उसकी एक आवाज़ आएगी तो उसकी सज़ा दुगनी हो जाएगी। तो विंग लैंसन ऐसा ट्रीट कर रहा था विंग को। तो ना विंग बोलता है कि मास्टर मैं, तो ना बोलता है मास्टर नहीं, तुम तुम्हें जो सही लगे तुम वो मुझे बुला सकते हो, don't worry about it. फिर ना विंग अपना सर नीचे कर लेता और वो ना कुछ नहीं बोलता, वो एकदम कुछ नहीं बोलता। उसे ना एकदम कुछ नहीं बोलना था, उसे मतलब बहुत ज़्यादा अजीब लग रहा था कि ये क्या अभी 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 इसके साथ क्या हो रहा है।
वो ऐसे ही तो नहीं कर सकता ना। और लैंसन मतलब एकदम मतलब लैंसन अचानक से ऐसे उसके साथ बिहेव कर रहा है तो उसे ना बहुत ही अजीब उसे अजीब फील हो रहा था। तो ना फिर भी वो कुछ नहीं बोलता क्योंकि उसे कुछ बोलने का इजाज़त नहीं है। तो लैंसन जब विंग को बात हो जाता है तो विंग उससे वहाँ पे उठना चाहता था, तो फिर लैंसन बोलते हैं तुम उठना चाहते हो, तो विंग अपना सर हाँ में हिलाता है और विंग को ना उसको मदद करता है खड़े होने में, लेकिन उसके घुटना छिल गया था, उसका घुटना फूल गया था, तो इसीलिए ना विंग ठीक से खड़ा नहीं हो पा रहा था। तो लैंसन उसे गोद में ले लेता है। तो ना विंग बोलता है नहीं मैं यंग मास्टर मास्टर आप आप मुझे नीचे उतार दीजिए, आप गीले हो रहे हो, आप मुझे। फिर ना विंग लैंसन बोलता है विंग को कि तुम चुप रहो, मैंने कुछ पूछा तुमसे, मैंने कुछ बताया तुम्हें, कुछ भी मत बोलो, एकदम शांत रहो, ओके। तो ना विंग अपना सर नीचे करके अपना सर हाँ में हिलाता है। तो विंग को लैंसन कपड़े चेंज कराता है और उस डिसिपल को बोल दिया था लैंसन ने कि वो अपने रूम में चला जाए। तो ना लैंसन जब उससे मतलब सुबह के आठ बज गए थे और सुबह के सात बजे ये सब हुआ, मतलब छः पाँच बजे छः साढ़े पाँच बजे ये सब हुआ था, तो सब लोग उठ गए थे। और जैसे लैन कैन का रूल है सब लोग पाँच बजे उठ जाते हैं। तो ना विंग को जब ये सब मतलब विंग ना बहुत अजीब फील कर रहा था। फिर लैंसन उसे दोबारा से खाना खिलाता है और विंग ना चुपचाप खा लेता है क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा वीक फील हो रहा था। विंग लैंसन उसे दवाई भी खिलाता है और we Lanson बोलता है सॉरी। तो ना विंग थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता है, मतलब क्यों सॉरी क्यों बोल रहे हैं वो, मतलब उसे समझ तो कुछ नहीं आ रहा था, उसे सिर्फ मतलब उसका सर घूम रहा था क्योंकि उसकी मेडिसिन ना बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी, क्योंकि उसके हार्ट प्रॉब्लम की वजह से भी हीलर ने उसे बहुत सारी मेडिसिन दी थी। और जब कोई मेडिसिन लेता है तो उसकी बॉडी बहुत वीक हो जाती है और बहुत ज़्यादा ही वो डिज़ी फील करने लगता है। और जब हार्ट का पेशेंट कोई दब, दवाई लेता है ना गाइस, वो बहुत ज़्यादा वीक हो जाता है क्योंकि पहले से उसकी बॉडी वीक होती है और उसके प्रॉब्लम्स के मतलब मेडिसिन उसे और वीक कर देते हैं। तो तब विंग को भी ऐसा लग रहा था। तो ना विंग को लैंसन बोलता है कि तुम्हें अजीब लग रहा है, तो विंग ना कुछ नहीं बोलता। तो ना लैंसन बोलता है मैंने कुछ पूछा, तो ना विंग बोलता है नहीं यंग मास्टर, मतलब फिर बोलता है एकदम चुप। फिर ना विंग को लैंसन स्पिरिचुअल एनर्जी देने लगता है। तो ना विंग बोलता है मास्टर आप अपना स्पिरिचुअल एनर्जी आप मुझ पे वेस्ट मत कीजिए। तो ना लैंसन बोलता है तुमसे मैंने नहीं पूछा कि मैं वेस्ट कर रहा हूँ या मैं क्या कर रहा हूँ, ये सारा का सारा मुझ पे है कि मुझे वेस्ट करना है या नहीं। तो लैंस विंग बोलता है लेकिन आप ऐसा क्यों कर रहे हो? तो ना विंग बोलता है कि आप छोड़ दो ना ऐसे ही, मुझे दवाई नहीं लेनी। तो लैंसन बोलता है क्यों नहीं लेनी? तो विंग कुछ नहीं बोलता। तो ना लैंसन बोलता है मैंने कुछ पूछा, सच सच बताओ क्यों नहीं लेनी? तो ना विंग बोलता है क्योंकि मुझे मरना है। तो बोलता है कौन इंसान चाहता है खुद को मारना? तो विंग बोलता है मैं चाहता हूँ खुद को मारना, मुझे ज़िंदा नहीं रहना। I don't want to live this world, I just leave this world right now, I can't stay this world. फिर विंग बोल लैंसन बोलता है क्यों? फिर लैंसन ऐसा पूछता है तो विंग बोलता है ये आपको बहुत अच्छे से पता है क्यों। तो लैंसन बोलता है जब अगर मैं तुम्हें टॉर्चर करना बंद कर दूँ तो तुम खुद को मारना चाहोगे? तो विंग बोलता है ये इस जन्म में कभी नहीं होगा, आपको आपका बदला लेना है क्योंकि आपकी मदद नहीं की मेरे बाबा ने, तो इसीलिए। तो ना लैंसन बोलता है तुम्हारे बाबा की कोई गलती नहीं थी। तो विंग ना बहुत खुश हो जाता है क्योंकि उसे मतलब उसे पता था कि उसका बाबा ऐसा कुछ नहीं कर सकता, उसका बाबा बहुत अच्छा है। तो लैंसन ना जब ये बोलता है कि तुम्हारे बाबा की कोई गलती नहीं थी तो ना वो बहुत खुश हो जाता है और बोलता है क्या मैं अभी अपने घर जा सकता हूँ? तो लैंसन बोलता है नहीं, तुम फिर भी घर नहीं जा सकते क्योंकि लैंस एक बार शादी करते हैं और उनकी शादी मेरी शादी तुमसे हो चुकी है और तुम मेरी वाइफ हो। तो विंग बोलता है तो आप तो मुझसे प्यार नहीं करते ना? तो लैंसन बोलता है कि लैंसन कुछ नहीं बोलता, एकदम चुप होके बोलता है एकदम चुप, जाके सो जाओ, ऐसा बोल के ना वहाँ से चला जाता है। तो ना विंग कंफ्यूज हो जाता है कि उसने पूछा कि वो उससे प्यार करता है या नहीं, उसे डांट के चला गया, ये क्या बेहूदगी है, ये बिल्कुल भी सही बात नहीं है। उसके साथ हमेशा से ऐसा होता है, जब भी वो कुछ पूछना जाता है लैंसन उसे हमेशा डांट देता है, ये बिल्कुल भी सही बात नहीं है।
विंग इस पे प्रोटेस्ट करेगा क्योंकि अभी उसके पापा की कोई गलती नहीं है और वो अभी अपना हक जता सकता है कि उसकी गलती है, लेंस की गलती है, जियांग्स की गलती नहीं है। तो वो तो एकदम खुश हो जाता है और वो ना भाग के भाग के लैन कुरैन के पास जाता है और बोलता है अंकल अंकल मुझे घर जाना है। तो जैंग फेमिया बोलता है तो ओके मैं या मतलब वांगजी से बोलूँगा कि वो तुम्हें घर छोड़ दे। तो ना विंग मुँह फुला के बोलता है आपका नेफ्यू मुझे जाने नहीं देना चाहता, वो मुझे टॉर्चर करना चाहता है अंकल प्लीज़ मुझे और टॉर्चर नहीं होना है, मुझे घर जाना है, मम्मा के पास जाना है। तो बोलता है मेरे विंग को क्या हुआ है, मेरा विंग ऐसा क्यों कह रहा है। तो ना विंग उसको वहाँ पे देखता है तो ना उसके वहाँ पे मम्मा शीजे उसका गगा उसका पापा आया था। तो ना विंग भाग के अपनी मम्मा को गला लगा लेता है मैडम you को और रोने लगता है, बोलता है मम्मा मैंने आपको बहुत मिस किया, I really miss you. तो ना विंग ऐसा बोल के रोने लगता है। तो वहाँ पे लैंसन भी आता है। तो लैंसन देखता है कि विंग अपनी मम्मा को गले लगा के रो रहा है। तो ना वहाँ पे लैंसन बोलता है मत रो, तुम्हारे हार्ट के तुम्हारे हेल्थ के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। तो ना वहाँ पे जैंगचन बोलता है अगर उसे तुम्हारी हेल्थ की उसे की हेल्थ के बारे में इतनी ही फिक्र थी तो ऐसे तुम टॉर्चर नहीं करते मेरे भाई को। तो ना लैंसन बोलता है ये एक हस्बैंड वाइफ का मामला है, तुम ना ही बोलो तो ही अच्छा है। तो वही ना थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता है कि लैंसन उसने उसको वाइफ बोला क्योंकि वो तो वो हस्बैंड है ना, वो तो लड़का नहीं लड़की नहीं लड़का है। हाँ वो लड़का ओमेगा है, वो हस्बैंड होगा, वो वाइफ थोड़ी ना होगा। तो वहाँ पे शीचैन और शीचैन और लैन कुरन मुस्कुराते हैं और बोलते हैं कि अच्छा ठीक है शांत हो जाओ दोनों के दोनों। तो विंग बोलता है गगा अब मत लो रोना उनसे। तो ना मैंने मतलब जैंग चैन विंग के पास जाता है और उसे हग कर लेता है और बोलता है कैसे हो। तो विंग बोलता है मुझे नहीं पता। तो बोलता है मतलब तो मैं अपनी मतलब जियांग चैन बोल रहा था विंग को कि क्या मतलब क्या है तुम्हारा, तुम ठीक हो या नहीं तुम्हें खुद नहीं पता। तो विंग बोलता है नहीं काका मुझे नहीं पता, क्योंकि ना मैं थोड़ी देर अच्छा रहता हूँ थोड़ी देर बुरा। तो विंग लैंसन बोलता है कि ये इसकी बातें ये अभी भी इतना कंफ्यूजिंग क्यों है। तो ना जंक्शन बोलता है विंग चलो घर चलते हैं। तो विंग बोलता है कि सच में चलो चलते हैं। तो ना लैंसन बोलता है क्या बकवास कर रहे हो तुम। तो बोलते है क्या बकवास मतलब मतलब मैं कुछ समझा नहीं, बकवास क्या है। तो जियांग बोलता है तुम क्या बोल रहे हो? तो बोलता है ओके। और लैंसन बोलता है कि वो मेरा वाइफ है, वो मुझे बिलोंग करता है, वो तुम्हारा जियांग साहब क्यों जाएगा? तो ना विंग ना गुस्सा हो जाता है और बोलता है ये क्या वाइफ वाइफ रखा रखा है, हाँ मैं वाइफ नहीं हूँ, मैं हस्बैंड हूँ, मैं लड़का हूँ, मैं लड़की थोड़ी ना हूँ। तो बोलता है तो लड़का क्या हो तुम? तो विंग बोलता है मैं लड़का ओमेगा हूँ, इसीलिए मैं हस्बैंड हूँ। तो ना लैंसन बोलता है मैं तुम्हें वाइफ ही बुलाऊंगा, जो खाना है उखाड़ लो। तो ना विंग बोलता है मैं तुम्हारा कुछ उखाड़ थोड़ी ना सकता हूँ, मेरा शरीर देखो और अपने इस पहाड़ जैसे शरीर को देखो, मैं तुम्हारे शरीर के नीचे ही दब जाता हूँ, तो मैं तुम्हारा क्या बिगाड़ सकता हूँ, मैं तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तो ना लैंसन बोलता है हाँ तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, वो और ना एक स्मर्क देता है। तो ना विंग बोलता है ये बहुत गंदा था। तो लैंसन बोलता है नहीं ये बहुत सुंदर था। तो ना लैंसन ऐसा बोलता है। तो ना फिर विंग बोलता है तुम बुरे हो। तो लैंसन बोलता है न्यू बात बताओ, मुझे पता है। तो वहाँ पे जियांग फेमिया बोलता है कि अभी तो आपको सच्चाई पता चल गई है ना राजकुमार, अभी मेरे बेटे को मुझे लौटा दीजिए। तो ना लैंसन बोलता है मैं आपको कैसे मेरी वाइफ लौटा दूँ? तो बोलते हैं आप नहीं मानते थे उसे वाइफ, आप उसे सिर्फ सज़ा देने के लिए लाए थे, तो प्लीज़ मुझे मेरा बेटा वापस कर दीजिए ना। तो ना लैंसन के गुस्से वाले फेरोमोन्स रिलीज हो रहे थे और विंग को ना बहुत सांसें लेने की में तकलीफ हो रही थी। तो विंग बोलता है ऐसे मत निकालो, मुझे तकलीफ हो रही है और प्लीज़ ऐसा बोल के ना वो एक मतलब उसका सर घूम रहा था। तो ना वो जियांग चैन की बाहों में बेहोश हो जाता है। तो ना लैंसन विंग के पास जाता है और जियांग चैन को से विंग को छीन लेता है। तो जियांग चैन तो फुल्ली कंफ्यूज, ये क्या हुआ उसके साथ, ये क्या हुआ, उसे बिल्कुल समझ नहीं आया कि उसके साथ हुआ क्या, ये अचानक से इसने ऐसे क्यों, मतलब ये ये क्या बेहूदगी थी, उसे बिल्कुल पसंद नहीं आया। तो ना लैंसन बोलता है कि ये क्या बेहूदगी थी। तो लैंसन मतलब जब लैंसन बोलता है ये बेहूदगी मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई, तो जियांग चैन बोलता है उसको डॉक्टर को बुला, मतलब फिजिशियन को बुलाओ, मेरे साथ बात में लड़ना, ऐसा बोल के ना जियांग चैन विंग को फिर से लेने की कोशिश करता है। तो लैंसन उसे गोद में एकदम टाइटली पकड़ के बोलता है हीलर को बुलाओ। तो हीलर आता है, विंग को चेक करता है और ना लैंसन को घूर के देखता है, बोलता है कि आपके फेरोमोन्स ऐसे उसके ऊपर हावी होते हैं, ये आपको बहुत अच्छे से पता है कि वो आप, आप उसका उसका वो आपका ओमेगा है।
तो आप ऐसा क्यों ट्रीट कर रहे हैं? हाँ, आपको समझ नहीं आ रहा है? तो ना लैंसन बोलता है मुझे तो ना लैंसन बोलता है कि मुझे नहीं पता था कि उसके मेरे गुस्से वाले फेरोमोन्स उसके ऊपर ऐसे हावी हो जाएंगे। I really don't know about this things. तो ना वहाँ पे फिजिशियन बोलता है आपको पता करना होगा, वरना इनके लिए बिल्कुल भी सही नहीं होगा। तो ना जियांगचेन बोलता है हम लोटस पैर विंग को लेके जा रहे हैं, ये फाइनल है, विंग भी जाना चाहता है और आप नहीं रोक सकते हैं, आप ज़बरदस्ती से अभी रोक नहीं सकते, अभी हमारा कोई गलती नहीं है, अभी अभी आप बिल्कुल भी विंग को नहीं रोक सकते आपके अराउंड। तो लैंसन बोलता है मैं रोक सकता हूँ, मेरा पूरा का पूरा हक है, क्योंकि ये मेरा हस्बैंड है, मैंने इससे शादी की है, कोई गुड्डी गुड़िया का खेल नहीं है। और लैंस हमेशा एक बार ही शादी करते हैं। I hope you know about this things. तो ना जियांगचेन बोलता है मुझे पता है, लेकिन आप मेरे भाई को टॉर्चर कर रहे हैं और जो बिल्कुल भी सही बात नहीं है। तो ना जे लैंसन बोलता है तो मैं मेरे हस्बैंड के साथ क्या करता हूँ क्या नहीं, ये मेरा मेरा कॉल है, आपका नहीं। तो आप चुप ही रहेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, वरना मुझे गुस्सा आ गया तो। तो ना जियांगचेन बोलता है आप क्या कर लेंगे हैं, आप हमेशा अपना रौब हम पे नहीं झाड़ सकते, आप हमेशा ही मुझसे ऐसी बात हम मुझसे ऐसे बात नहीं कर सकते, आप हमेशा से ही ऐसा करते हैं, आप हम पे ऊपर रौब झाड़ रहे हैं, ये हमें बहुत अच्छे से पता है, लेकिन ये कभी नहीं होगा। तो लैंसन बोलता है कि अगर मैंने हम मेरा हाथ खींच लिया तो आपको बहुत अच्छे से पता है। तो मैडम you बोलते शांत हो जाओ। तो ना लैंड मतलब मैडम you लैंसन के पास आती है और बोलती कि आप भी आइए ना, आप भी विंग के साथ आइए और विंग के साथ हमारे साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड कीजिए, क्योंकि हम नहीं चाहते कि विंग की तबीयत और बिगड़े। आपको पता है विंग जियांग सेक्ट को कितना मिस करता है और ये आपको बहुत अच्छे से पता है कि विंग जियांग सेक्ट ढूंढना चाहता है। आप शादी के बाद एक बार भी जियांग सेक्ट नहीं आए हैं, तो प्लीज़ हम हमारे इस रिक्वेस्ट को रखिए। मैं चाहता हूँ कि मैं मेरे बेटे को अच्छे से विदा करूँ। अगर आप दोबारा से शादी करेंगी तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि विंग की शादी बहुत हड़बड़ी में हुई थी और हम चाहते थे कि विंग की शादी बहुत ही ग्रैंड तरीके से हो और सबको पता चले कि विंग की शादी हो रही है और वो हमारा एक लौता ओमेगा सन है। हम दो हम, मेरी एक बेटी है जो अल्फ़ा है, मेरे एक बेटा है जो अल्फ़ा है, और ये एक लौता एक ओमेगा सन है मेरा।
मेरे बहुत सारे अरमान थे इसकी शादी को लेके जो पूरे नहीं हुए हैं। मैं चाहता हूँ कि मैं पूरे करूँ। और जब आपने उससे शादी की थी, आपने हमसे छीन के उसे लेके गए थे, इसमें हम आपको दोष नहीं दे रहे, लेकिन मैं आप एक माँ की नज़र से देखिए ना प्लीज़। तो ना लैंसन थोड़ी देर सोचता है और बोलता है कि मैं विंग को अकेला नहीं छोड़ने वाला। तो ना मैडम यूँ बोलती है, मैंने आपसे बोला मैंने आपसे बोला ना कि आपको उसे अकेला छोड़ने की ज़रूरत नहीं है, अब खुद जियान सेक्ट आ जाइए। तो लैंसन बोलता है ठीक है, मैं सोचूंगा इस बारे में। तो ना थोड़ी देर बाद, दो तीन घंटे के बाद विंग अपने आंखें खोलता है और बोलता है काका, मम्मा, शिजे, बाबा कहाँ पे हो आप? तो ना लैंसन उसके पास जाता है, विंग को बैठाता है और उसे सूप पिलाने लगता है। तो विंग भी ठीक ठाक बच्चे की तरह वो सूप पीता रहता है, क्योंकि उसे पता है अगर वो नखरे करेगा तो लैंसन गुस्सा हो जाएगा, अगर लैंसन गुस्सा हो गया तो उसके लिए बिल्कुल भी सही बात है नहीं। तो वो उसे बहुत अच्छे से पता है कि उसे क्या करना है। तो ना लैंसन उसे सूप पिलाता है। तो ना विंग ना अपनी छोटी छोटी वॉइस में बोलते हैं मम्मा पापा काका शीजे कहाँ पे है? तो ना लैंसन बोलता है वो आराम कर रहा है, मैंने उन्हें आराम करने के लिए बोला। तो विंग बोलता है क्या वो चले जाएंगे? तो ना लैंसन बोलता है क्या वो तुम चाहते हो कि तुम्हारे कग्गा तुम लोग तुम लोगों का सेक्ट छोड़ के लैंड सेक्ट में सेटल हो जाए? तो विंग बोलता है नहीं, मैं चाहता हूँ कि मैं लैंड सेक्ट में नहीं जियांग सेक्ट में रहूँ। तो ना लैंसन बोलता है ये तो कभी नहीं हो सकता। तो विंग बोलता है क्यों नहीं हो सकता, अभी तो आपको पता चल गया कि जियांग सेक्ट ने आपको मदद भेजी थी, लेकिन किसी और ने ये किया। तो लैंसन बोलता है तो हाँ मैंने माना ना। तो बोलता है अभी मुझे छोड़ दीजिए। तो लैंसन बोलता है नहीं छोड़ सकता। फिर विंग बोलता है क्यों? तो लैंसन बोलता है क्योंकि तुम्हें पता है लैंस एक बार शादी करते हैं और मैंने तुमसे शादी कर ली। तो लैंसन विंग बोलता है तो शादी कर ली इसका मतलब मुझे हमेशा से टॉर्चर होना पड़ेगा। तो लैंसन बोलता है मैं सच्चाई जानने के बाद तुम्हें कभी टॉर्चर किया? इतने दिन हो गए तुम्हें टॉर्चर किया मैंने? तो विंग बोलता है नहीं, अभी आप मुझ पर चिल्ला रहे हो। तो बोलते हैं मैं चिल्लाऊँ तो नहीं तो क्या करूँ? हाँ बोलो मुझे, बताओ कि मैं तुम पे चिल्लाऊँ तो नहीं तो क्या करूँ? तुम अभी मुझे प्रोवोक कर रहे हो मुझे बुरा बनने के लिए। मैं तुम्हें कितनी अच्छे से समझा रहा हूँ कि ऐसा मत करो, ऐसे ज़िद मत करो जो पूरे ना हो सके। तो विंग बोलता है हाँ ऐसे बोल रहे हो कि जो पूरे हो सकते हैं ज़िद वो आप बहुत अच्छे से करते हो। तो लैंसन बोलता है तुम मुझे बोल के तो देखो। तो विंग बोलता है क्या सच में? तो लैंसन बोलता है कि मैं ज़्यादा बातें नहीं करता। तो लैंसन विंग बोलता है हाँ हाँ कोल्ड हार्टेड बीस्ट। तो ना लैंसन बोलता है क्या बोला तुमने मुझे, दोबारा से बोलना। तो विंग ना एकदम चुप हो जाता है क्योंकि उसे पता है अभी लैंसन गुस्सा हो रहा है, अगर लैंसन गुस्सा हो गया तो उसके लिए बिल्कुल भी सही बात है नहीं। तो लैंसन को गुस्सा ना दिलाना ही उसके लिए बेहतर है। तो लैंसन को वो ना बोलता है कि गगा मैं आपसे पूछना चाहता था। तो बोलता है हाँ पूछो, जल्दी से जल्दी पूछो, क्या पूछना चाहते हो? तो ना विंग बोलता है गगा। तो ना लैंसन बोलता है मैं तुम्हारा हस्बैंड हूँ गगा नहीं। तो बोलता है वो नहीं नहीं मस्त। तो फिर बोलता है नहीं। तो विंग बोलता है तो क्या मेरा सर्वेंट? तो विंग ऐसा बोल देता है। तो ना लैंसन उसे घूर के देखता है। तो ना विंग एकदम चुप हो जाता है, वो बिल्कुल बात ही नहीं करता। मैं तुम्हारा क्या हूँ? तो बोलते हैं मास्टर। तो बोलता है मैं तुम्हारा क्या हूँ, मैंने तुमसे क्या किया? तो वो विंग बोलता है आपने मुझसे शादी की है। तो कपल्स एक दूसरे को क्या बोलते हैं? तो विंग बोलता है हस्बैंड। तो तो बोलते हैं वही बुलाओ। तो बोलते हैं क्या मैं आपको हस्बैंड बुला सकता हूँ? तो बोलता है लैंसन बोलता है तो मैं तुम्हारा क्या हूँ? तुम इतने गधे क्यों हो, मैंने किस गधे से शादी कर ली यार, ये कितना कॉमेडी है, मुझे बिल्कुल सही नहीं लग रहा है। तो ना विंग बोलता है नहीं मैं गधा नहीं हूँ। तो बोलते है तुम एक नंबर के गधे हो गधे, और मैंने एक गधे से शादी कर ली। आह। तो लैंसन बोलता है ऐसा। तो विंग ना मुंह फुला के बोलता है नहीं मैं गधा नहीं हूँ। तो लैंसन बोलता है तो क्या हो? तो विंग बोलता है मैं क्यूट सा बनी हूँ। तो ना बोलता है तुम जानवर हो। तो बोलता है देखा ना मेरे बनी जैसे तीत से मेरे मेरे शिशु मुझे बनी बुलाती है, देखो देखो। फिर ना वो अपने तीर दिखाने लगता है। तो ना लैंसन बोलता है हश मैंने एक बच्चे से क्यों शादी की है यार, ऐसा बोल के ना लैंसन अपना सर पकड़ लेता है। तो विंग बोलता है क्या हुआ? तो लैंसन बोलता है क्या तुम अपने मायके जाना चाहते हो? तो विंग बोलता है हाँ हाँ हाँ, वो ना बहुत एक्साइटेड हो जाता है। तो लैंसन बोलता है अच्छा ठीक है ठीक है, शांत हो जाओ शांत हो जाओ। तो ना विंग बोलता है क्या बोला? तो लैंसन बोलता है ओके मैं सोचूंगा। तो बोलते कब सोचोगे आप? तो बोलता अभी सो जाओ। तो विंग बोलता मैं अभी सो के उठा, क्या मैं शिजी के पास जा सकता हूँ? तो विंग लैंसन उसको छोटी छोटी आइज़ पे देखता है। वो बोलता है तुम्हारी तबीयत अच्छी नहीं है और तुम्हें तुम्हारी शिजी के पास जाना है और तुम्हारी शिजी थक गई होंगी, वो आराम कर रही है। तो ना विंग बोलता है मेरी शिजी मेरे साथ बातें करना चाहती थी, आप जो आप ही हो जो मुझे बात नहीं करने दे रहे हो। तो विंग लैंसन बोलता है ऐसे बच्चों वाली हरकतें करना बंद करो विंग। तो विंग बोलता है आप कितने बुरे हो। तो बोलता है हाँ मैं हूँ, अभी एकदम चुप, अभी एकदम चुप, अभी दवाई खाओ। तो विंग बोलता है दवाई खाने से मुझे बहुत नींद आती है। तो बोलते इसीलिए तो सो जाओगे, उन्हें भी आराम करने दो, कल सुबह उनके साथ बातें करना, ब्रेकफास्ट उनके साथ करना, ठीक है। तो विंग बोलता है प्रॉमिस। तो लैंसन बोलता है मैं कोई प्रॉमिस वॉमिस नहीं करता। तो विंग बोलता है क्यों प्रॉमिस करो ना, क्या मैं मेरे घर जा सकता हूँ? तो विंग लैंसन बोलता है मैं उस बारे में सोचूंगा। तो ना विंग बोलता है कि मैं अब अगर दवाई खा के सो जाऊंगा, आप रात को सोचोगे? तो बोलता है हाँ तुम सोओगे फिर मैं सोचूंगा। तो विंग ना जल्दी से दवाई खा लेता है और अपनी मतलब अपने आप को ब्लैंकेट से ढक के और वो, वो सो जाता है। तो ना लैंसन एकदम खुश हो जाता है कि विंग की बचपने को देख के ना उसको बहुत अच्छा लगता है कि विंग कितना ज़्यादा क्यूट है और इस क्यूट से बच्चे को उसने इतना ज़्यादा टॉर्चर किया जो बिल्कुल भी सही बात नहीं है। और विंग को ना लैंसन को बहुत ज़्यादा गिल्ट होता है कि हाँ उसने इस रिवेंज के चक्कर में इस बे बे मतलब बेकसूर बच्चे को इतना ज़्यादा हार्म कर दिया। और ना उसकी आंखें डार्क हो जाती है और बोलते हैं कि मेरे ओमेगा को मैंने ऐसे टॉर्चर किया है तुम लोगों की वजह से, तुम दो सेक्ट की वजह से, मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, सबको मेरे ओमेगा के आंसुओं का हिसाब देना पड़ेगा। मैंने रुलाया है उनकी वजह से, तो उन्हें भी रोना होगा। They are have to cry, और उन्हें मैं रुला के रहूँगा। ऐसा बोल के ना मतलब भी लैंसन विंग को हक करके वो भी सो जाता है। तो मैं अपने सबको मतलब वो एकदम गुस्से में लाल पीला हरा हो गया था क्योंकि उसे बहुत अच्छे से पता था क्योंकि उसकी ओमेगा को उसने कितना टॉर्चर किया है इस सब के लिए। उसकी ओमेगा की कोई दर्द मतलब गलती नहीं थी, उसकी सेक्ट की कोई गलती नहीं थी, इसलिए उसे बहुत ज़्यादा पनिश होना पड़ा है। तो ऐसे ही तो वो लैंसन नहीं छोड़ेगा तो लैंसन ना सो गया था और सुबह होती है। सुबह होने के बाद ना लैंसन अपने अंकल के पास जाता है, क्योंकि विंग तो सो रहा था, क्योंकि उसकी दवाई मतलब बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती थी, इसलिए ना वो उठ नहीं पाता था, वो उठ नहीं पाता था पाँच बजे। और लेंस भी कुछ भी नहीं बोलते थे विंग को, उसे जितने टाइम पे उठना था उठ पाता था, उठ जाएगा, क्योंकि लेंस मतलब उसको पता था कि विंग कभी भी पाँच बजे नहीं उठ पाता था। अभी उसकी बॉडी इतनी ज़्यादा वीक है और वो ये ऐसा कुछ भी नहीं कर सकते, तो इसीलिए ना वो लेंस विंग को ऐसे ही लेंसन सोने देता है। फिर विंग अप विंग सुबह उठता है और अपने शीजे के पास ना वो बिना मतलब कुछ भी ना करके वो भाग के अपने शीजे के पास चला जाता है और अपने शीजे के पास जाके ना उन्हें हग कर लेता है और बोलता है शीजे शीजे मैं आपसे बहुत मिस किया, आपको पता है। तो ना ज्ञानली बोलती है मैं भी मैंने मेरे अशन को बहुत मिस किया, मेरा अशन अभी कैसा है? तो विंग बोलता है मैं अभी अच्छा हूँ, लेकिन मुझे ना बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है, मुझे लोटस पर जाना है। तो विंग को ना लेनी मतलब यानली समझाती है, बोलती है अभी तुम्हारा हस्बैंड जाएगा, जो वो होगा ना। तो विंग बोलता है क्यों होगा? तो ना फिर वहाँ पे जियांग चेन आता है और बोलता है हाँ शीजी उसका ही क्यों सुना जाएगा, ये विंग की मर्जी होगी कि विंग यहाँ रहना चाहता है या नहीं। तो विंग अगर नहीं रहना चाहता तो नहीं रहेगा ना। तो यानली बोलते हैं तुम अपना दिमाग दौड़ाना बंद करो, एक नंबर के गधे हो गधे। तो ना जियांग चेन ना चुप हो जाता है क्योंकि उसकी शीजी गुस्सा हो रही थी और उसकी शीजी इतनी आसानी से गुस्सा नहीं होती थी, अगर ये बहुत गलत बात ना होती तो इसीलिए ना वो एकदम चुप हो जाता, वो एकदम कुछ नहीं बोलता, एकदम चुप, एकदम साइलेंट। तो ना लैंसन ना फिर सॉरी लैंसन अपने शिफू को बताता है कि कैसे जिन्स और वेंस ने मिलके किया और क्यों ये किया। तो ना लैन कुरन बोलते हैं उन सेक्ट को हासिल कर लो लैंसन। तो लैंसन बोलता है ठीक है जांगफू, लेकिन तो बोलते मुझे पता है विंग को लोटस पर जाने दो, वो हमारा तुम्हारा ओमेगा है और तुम उसे बहुत अच्छे से प्रोटेक्ट कर सकते हो, don't worry about it. वो प्रोटेक्ट वहाँ पे अच्छा रहेगा, उसके मॉम डैड है वहाँ पे, उसका शीजे है, उसके गगा है, उसका ध्यान रख पाएंगे, don't worry about it. तो बोलता है क्या सच में? तो बोलता है हाँ।
तो ज़्यादा चिंता करने की तुम्हें ज़रूरत है नहीं, उसे जहाँ उसे उसके घर जाने दो और तुम तुम्हें पता है तुम्हें कहाँ जाना है। तो लैंसन अपना सर हाँ में हिलाता और विंग के पास जाता है और बोलता है तुम अपने घर जा सकते हो। तो विंग ना बहुत खुश हो जाता है, बोलता है क्या सच में? तो ना लैंसन बोलता है तुम मुझसे दूर जाने में इतना खुश हो रहे हो। तो ना लैंसन विंग ऐसा मतलब एकदम चुप हो जाता है, वो कुछ नहीं बोलता। और ना वो लैंसन बोलता है मुझे पता है कि मैंने तुम्हें बहुत पनिश किया है, लेकिन मैं तुमसे प्यार भी बहुत करता हूँ। तो विंग बोलता है झूठ, वो मन में बोलता है, वो गुस्सा नहीं दिलाना चाहता था लैंसन को, अगर उससे को गुस्सा आ गया तो वो अपने घर को नहीं जाने देगा उससे, तो इसीलिए ना वो एकदम चुप हो जाता है और उससे ना एकदम मतलब बात ही नहीं हो रही थी, क्योंकि अभी वो अपना कैसे भी करके लोटस पर जाना चाहता है, क्योंकि उसने अपने घर को बहुत मिस किया है और वहाँ की चीज़ें, खाना, बहुत कुछ, every single thing she miss it, that's why she वो ऐसा कर रहा है। लविंग अपने आप को काम कर रहा है और बोल रहा है कि नहीं मुझे ना आपसे बात करनी थी शिव जांगफू। फिर बोलता है हूँ, क्योंकि लैंसन ने उसे बोला था उसे जांगफू बोलने के लिए। तो बोलता है क्या मैं जा सकता हूँ, आप सच बोल रहे हो? तो लैंसन बोलता है हाँ। तो वो वो खुश हो जाता है। तो मैडम you बोलती है हम कल निकले? तो लैंसन बोलता है हाँ अब निकल सकते हो। तो ना जब मैडम you बोलती है आप नहीं आओगे? तो ना लैंसन बोलते हैं मुझे कुछ काम है। तो मैडम फिर जंग फैमिया बोलते हैं हम समझते हैं आपको काम है। तो ना जंग फैमिया जंग फैमिया और मैडम you ना बातें कर रहे थे कि किस लिए लैंसन नहीं आ रहा था। विंग ना अपने शीजी के साथ वहाँ पे बैठा हुआ था और मैडम you और जंग फैमिया बात कर रहे थे। जंग फैमिया बोल रहे थे कि जिन लोगों ने ये किया था उन्हें सज़ा देने के लिए, उनका सेक्ट हत्या लेने के लिए राजकुमार जा रहे हैं। तो फिर मैडम you बोलती है इसकी क्या ज़रूरत है? तो ना जंग फैमिया बोलते इसकी ज़रूरत है क्योंकि वो हमारा सेक्ट चाहते थे, इसीलिए वो चाहते थे कि लैंड सेक्ट हमसे दूर हो जाए तो वो हमसे ऐसा करवा सकते हैं, तो इसीलिए। तो मैडम you बोलती क्या सच में इसीलिए सब हुआ? तो बोलता है हाँ, वो हमारा सेक्ट हथियाना चाहता है जो लेंस ने कभी होने नहीं दिया, और विंग को उसने टॉर्चर किया है जिस कारण, और उस कारण एकदम बेफजूल था, इसीलिए ना लेंस मतलब राजकुमार को बहुत गुस्सा आ रहा है और उसका गुस्सा जिन लोगों की वजह से ये हुआ है उनको वो पनिश करना चाहता है, तो इसीलिए वो जा रहा है। तो लैंसन की बातें मतलब विंग ने सारी और उसके मॉम डैड की बातें सुनी, तो ना अपने शीजे को हग कर लेता है, बोलता है शीजे मैंने आपको बहुत मिस किया।
और वो रोने लगता है। तो ना लैंसन वहाँ पे आता है और बोलता है मैं, फिर मैडम यूँ बोलती हाँ हाँ आप अपने वाइफ को लेके जा सकते हैं। तो विंग अपना मुंह फुला के बोलता है मैं वाइफ नहीं हूँ, मैं लड़का हूँ, मैं लड़की नहीं हूँ। तो ना मैडम यूँ बोलते हैं हाँ हाँ समझ गए समझ गए, तुम लड़का नहीं, सॉरी लड़की नहीं लड़का हो, ठीक है। तो विंग बोलता है हाँ। तो ना लैंसन विंग को गोद में ले लेता है। तो ना विंग बोलता है मैं चल सकता हूँ जंगफू। तो बोलता है हाँ मुझे पता है तुम चल सकते हो। तो ना लैंसन विंग को गोद में लेके जिंगशी की तरफ चला जाता है। जिंगशी की जा, तरफ जाने के बाद विंग ना मतलब थोड़ा सा अनकंफर्टेबल हो रहा था। तो बोलता क्या हुआ, फिर बोलते कुछ नहीं। तो ना लैंसन विंग को किस कर लेता है और बोलता है कि I love you. तो ना विंग एकदम शॉक्ड हो जाता है और बोलता है तुम जा रहे हो, मैं युद्ध पे जा रहा हूँ, तो मैं तुम्हें चाहता हूँ। तो ना विंग ना एकदम शॉक्ड हो जाता है क्योंकि लैंसन ने कभी भी उससे पूछ के कुछ नहीं किया है, उसके साथ हमेशा से उसने ज़बरदस्ती की है और अभी लैंसन उसे पूछ रहा है, मतलब ये इतना ज़्यादा परिवर्तन कैसे हो गया उसे नहीं पता, लेकिन उसे अच्छा लग रहा है कि हाँ उसे अभी उसकी भी इच्छा का कोई मैटर करता है, उसको भी मतलब क्या बोलते हैं वो मैटर होता है कि उसकी उसे क्या चाहिए, लैंसन उससे पूछ रहा है, तो इसलिए ना उसे बहुत अच्छा भी लगता है। तो ना विंग ना कुछ नहीं बोलता, तो ना लैंसन उसे बहुत डीपली और हंगरीली किस कर लेता है और उसके साथ इंटीमेट होता है। और विंग ना मतलब कुछ नहीं बोलता क्योंकि उसे पता है कि वो जितना भी गुस्सा कर ले, वो कुछ भी बोल ले, लेकिन ये फैक्ट कभी भी मतलब नहीं डिनाई नहीं होगा कि वो उसका ओमेगा है। और लैंसन चाहता तो उसे रखील बना के भी ला सकता था, उसे दासी बना के भी ला सकता था, उसको कॉन्क्यूबाइन बना के भी ला सकता था, लेकिन लैंसन ने उसे शादी करके एक मर्यादा मतलब उसको एक पद दे के, लैंड फुरन का पद दे के उसे यहाँ पे लाया है। तो इसीलिए उसे बहुत अच्छे से पता है कि उसको क्या चाहिए और वो क्या कर रहा है। तो ना लैंसन और विंग का एक हॉट सा नाइट जाता है। फिर वो सुबह होती है और लैंसन विंग को विदा करता है अपनी मॉम डैड के पास, मतलब जियांग्स के साथ विंग चला जाता और लैंसन उसके आधे घंटे के बाद ही निकल जाता है अपने जिन्स को और वेंस को सबक सिखाने के लिए। और जिन्स और वेंस को वो बहुत अच्छे से सबक दिखाता है। हाँ, उसे थोड़ा सा समय लग जाता है, दो तीन महीने, क्योंकि वो दो सेक्ट थे, दो सेक्ट को जीतने के लिए थोड़ा सा वक्त तो लगेगा ना। दो तीन महीने लगे थे उससे, क्या बोलते हैं, सेक्स को जीतने के लिए। तो ना उसने जब भी जिन सेक्ट और when sect तो जीता, उससे तुरंत बाद ही उसने जियांग्स के लिए वो निकल गया था। और दूसरी तरफ इतने दिन तक विंग ने अपने जांगफू को नहीं देखा ना, उसको मतलब उसको आदत हो गई थी लैंसन की, तो इसीलिए ना वो बिल्कुल भी ना अच्छा फील नहीं कर पा रहा था। तो ना दो महीने पहले उसे पता चला कि वो एक महीने का प्रेग्नेंट है और जियांग्स तो बहुत खुश हो गए थे। जियांग्स वो लैंस को भी बता देते, मतलब लैन कुरन और लैन शिजन को भी बताया कि विंग प्रेग्नेंट है, लेकिन लैंसन को नहीं पता, लैंसन को किसी ने नहीं बताया क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि लैंसन अभी युद्ध पे गया है और वो अपने लक्ष्य से भटक जाए, तो इसीलिए ना कोई भी लैंसन को नहीं बताता। और लैंस सेक्ट पे ये खबर पहुंच जाती है कि जिन सेक्ट और when sect उनके अंदर आ चुका है और वो बहुत खुश होते हैं। तो ना वो डिसिपल से पूछते हैं कि लैंसन कहाँ पे है, तो ना वो डिसिपल बोलता है कि राजकुमार हंगुनजुन वो लोटस पेड़ गए हैं अपने फुरन से मिलने, लैन फुरन से मिलने। तो बोलता है ओके ठीक है। तो लैन कुरन को ये देख मतलब सुन के अच्छा लगता है कि उसका नेफ्यू ये किया है और उसे बहुत अच्छा लगता है लिटरली। और इसलिए ना वो बहुत ज़्यादा प्राउड भी फील करता है कि हाँ उसका नेफ्यू अभी उसके ओमेगा के साथ अच्छे से बिहेव करेगा। दूसरी तरफ लैंसन के हाथ पैर कटे हुए थे बहुत ज़्यादा, मतलब उसको खरोचें आई हुई थी, लेकिन फिर भी विंग लैंसन विंग के पास आता है। तो विंग का मूड स्विंग्स बहुत हो रहा था। तो ना विंग लोट अपने घर के क्या बोलते हैं गाइस उसको क्या बोलते हैं, ड्राइंग रूम में बैठा हुआ था। और सॉरी गाइस मुझे वो प्राचीन वर्ड नहीं आ रहे थे, ड्राइंग रूम में कैसे, ड्राइंग रूम को क्या बोलते हैं कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना, ठीक है। और ड्राइंग रूम में बैठा हुआ था और क्या बोलते हैं, क्या घर, बैठक घर, हाँ बैठक घर में बैठा हुआ था। और वहाँ पे विंग ना मतलब उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, वो कुछ नहीं खा रहा था। तो मैडम you उस पर गुस्सा कर रही थी क्योंकि मैडम you लैन कुरन से झगड़ा करके विंग को यहाँ रखी थी। जब लैन कुरन को पता चला कि विंग प्रेग्नेंट है तो वो लैन सेक्ट में लेके जाना चाहते थे, वो आ भी गए थे, लेकिन मैडम ये बोली थी कि आपके यहाँ पे कोई औरत नहीं है, ओमेगा नहीं है जो विंग को संभाल पाए, उसको ध्यान रख पाए। और यहाँ पे मैं हूँ, यहाँ पे बहुत सारे डिस्पल्स हैं ओमेगा जो विंग का ध्यान रख सकते हैं। तो मैडम you और लैन कुरैन के एक बहुत बड़ा डिस्कशन होता है। फिर मैडम you जीत जाती है। तो इसीलिए ना मैडम you wing के ऊपर चिल्ला रही थी कि कुछ खा लो वरना तबीयत ख़राब हो जाएगी, तुम मेरी बात बिल्कुल नहीं सुनते, क्यों नहीं सुनते। तो ना विंग ना बोलता है मुझे नहीं खाना, मुझे अच्छा नहीं लग रहा। तो वहाँ पे मैडम you बोलते हैं मुझे पता है कि तुम अपने जांगफू को मिस कर रहे हो, उन्हें तुम्हें तुम्हें वो चाहिए, लेकिन ऐसे तो तुम नहीं कर सकते, अपनी तबीयत तो ख़राब नहीं कर सकते। तो वहाँ पे ना लैंसन आता है और बोलता है विंग। तो ना विंग देखता है और वो भाग के ना लैंसन की तरफ जाता है और वो रोने लगा था। और ना वो भाग के जाके लैंसन को हग कर लेता है और बोलता है जांगफू देखो ना मामा मुझे डांट रही है। तो ना विंग को वो गले लगा के बोलता है शांत हो जाओ, कुछ नहीं होता। तो ना विंग जब अपने जांगफू को देखता है और वो अपने जांगफू को देखने के बाद ना वो शॉक्ड हो जाता है, उसके जांगफू के मतलब हाथ पैर कटे हुए थे। तो ना विंग बोलता है आप चलो आप आराम करो। तो ना मैडम you बोलती है हाँ आपको आप अभी क्या युद्ध से यहाँ पे आ गए हैं। तो लैंसन अपना सर हाँ में हिलाता है। तो ना विंग बोलता है चलो आप। तो ना लैंसन को विंग लेके विंग को अपने कम विंग अपने कमरे में अपने जांगफू को लेके जाता है और उसके लिए बात खुद प्रिपेयर करता है और डिसिपल को गर्म पानी लेने के लिए बोल लाने के लिए बोलता है। तो डिसिपल गर्म पानी लाते हैं। तो विंग ना अपने जांगफू को खुद नहला रहा था। तो ना भी लैंसन सिर्फ अपने ओमेगा को देख रहा था कि वो ही सब कुछ कर रहा है। और उसके उसने लैंसन के बाल धोए, उसका पूरा बॉडी स्क्रब किया, मैं जितना भी मैल लगा हुआ था वो क्लीन किया और लैंसन के लिए कपड़े मंगवाए जैसे लैंसन को पसंद है वाइट, एकदम वाइट। तो इसीलिए ना विंग ना विंग ना सब कुछ करता है। तो लैंसन बोलता है आराम, तुम क्या तबीयत ख़राब है? तो ना विंग कुछ नहीं बोलता। तो ना लैंसन उसको अपनी गोद में बिठा लेता है और बोलता है क्या हुआ, तुम ऐसे क्यों कर रहे हो, हाँ तुम्हारी मम्मा तुम्हें डांट क्यों रही थी? तो ना विंग ना लैंसन का हाथ लेता है और अपने टमी में रखता है और बोलता है कि जांगफू। तो लैंसन बोलता है हूँ तुम्हें क्या पेट में दर्द हो रहा है, मैं मतलब डॉक्टर को बुलाऊँ, फिजिशियन को बुलाऊँ? तो विंग वो अपना सर ना में हिलाता है और वो रोने लगता है। तो मैं अपनी विंग रोने लगता है और लैंसन को बहुत टाइटली हग कर लेता है और वो ना एकदम चुपचाप ना सिर्फ लैंसन को हग करके रहता है। तो ना लैंसन बोलता है विंग प्लीज़ ऐसा मत करो, मैं मुझे बहुत डर लग रहा है, तुम क्या छुपा रहे हो मुझसे, बोलो बोलो ना।
बेबी मेरा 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 शुगर केन, मेरा चेरी ब्लॉसम, क्या हुआ बताओ ना, काका को बताओ, जांगफू को बताओ क्या हो रहा है। तो ना विंग बोलता है कि आप आप पापा बनने वाले हो। तो ना लैंसन थोड़ा सा बोलता है क्या, वो बहुत ही सॉफ्ट टोन में कहा था विंग ने। तो ना विंग बोलता है और उसका वो अपना सर ऊपर उठाता है और लैंसन को देखता है उसकी आंखों में और उसका हाथ अपने टमी में दोबारा से रखता है और बोलता है कि यहाँ पे हमारा बेबी है, मैं खाना नहीं खा रहा था इसलिए मामा मुझे डांट रही थी। तो लैंसन ना मतलब पूरा का पूरा शॉक्ड हो जाता है और ना वो बोलता है बेबी, तो बोलता है विंग बोलता है हम्म। तो ना लैंसन ना एकदम चुप हो जाता है। तो विंग ना डर जाता है, बोलता है जांगफू क्या आपको बेबी नहीं चाहिए, क्या आप मुझसे गुस्सा हो, आप अब आप बता क्यों नहीं रहे हो, क्या आप गुस्सा हो मुझसे? ऐसा सुन के मतलब ऐसा बोल के ना विंग और ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है क्योंकि उसे डर लग रहा था अगर उसके जांगफू को बच्चा नहीं चाहिए हुआ तो। तो ना विंग को ना लैंसन टाइट करके उसको लिप में मतलब दस मिनट का स्मूच देता है। सबको स्मूच तो पता ही होगा ना गाइस कि पाँच दो मिनट बाद बाद मतलब उसे सांस लेने का वक्त देने के बाद फिर से किस करना है, उसे स्मूच बोलते हैं। मैंने बहुत मुश्किल से इसका मतलब मीनिंग ढूंढ के निकाला है, मैंने किसी और से सुना था, फिर उन्होंने भी डिस्क्राइब किया है इसको, फिर मैंने क्लियर कर दिया गाइस। मुझे खुद नहीं पता स्मूच क्या होता है, सॉरी गाइस सॉरी। तो ना विंग को स्मूच देता है और बोलता है कि चुप, इतना बकवास करने का आदत क्यों है तुम्हें, पहले तो मेरी बात सुनो ना, हम पेरेंट्स बनने वाले हैं ना। तो बोलते हैं हाँ हम पेरेंट्स बनने वाले हैं, we are love you, I love you, I love you both. ऐसा बोल के ना वांग वांग जी उसे अपने पास खींच लेता है। तो वहाँ पे मैडम you knock करती है क्योंकि उन्हें पता है कि अभी उनका बेटे का हस्बैंड है और ऐसे वो घुस नहीं सकती। तो ना जैंग चैन बोलता है आप नॉक क्यों कर रहे हो, आप अंदर चलो। तो ना जैंग चैन को मैडम you मारती है और बोलती है गधे, वो दोनों अभी अंदर है, वो दोनों हस्बैंड वाइफ है। तो विंग मतलब जैंग चैन बोलता है तो क्या हुआ। तो ना वही मैडम you देखती है, बोलती कि तुम्हारी शादी होने दो, फिर क्या क्या हुआ फिर बताऊंगी मैं। तो ना लेंस मतलब जैंग चैन ब्लश करने लगता है, बोलते हैं ओह अच्छा ठीक है चलिए नॉक किया नॉक करते हैं। तो ना जैंग चैन ब्लश करने लगा था।
तो ना जब जियांग चैन और मैडम you अंदर जाते क्योंकि वो दोनों के लिए खाना लाए थे, तो जियांग फैमिया फिर सॉरी लैन लैंसन मैडम you को ग्रीट करते हैं, बोलते हैं गुड मॉर्निंग। तो बोलते गुड आफ्टरनून जियांग जियांग चैन बोलते हैं। तो बोलते हैं हूँ। तो ना विंग बोलते हैं तुम मेरे हस्बैंड के ऊपर ऐसे चढ़ क्यों रहे हो, वो देखो ना वो कितने ज़्यादा मतलब कट गए। तो ना मैडम यूँ बोलते मैं तुम लोग उनके लिए ऑइंटमेंट भेज दूँगा, तुम लगा देना। तो विंग बोलते हैं यस मम्मा। फिर ना मैडम यूँ बोलती है कि राजकुमार, तो बोलते हैं जी बोलिए। तो बोलता है कि आपको तो पता चल ही गया होगा कि विंग। फिर भी लैंसन अपना सर हाँ में हिलाता है, बोलता है हाँ मुझे पता है। तो ना मैडम यूँ बोलती है कि ये बिल्कुल भी खाना नहीं खा रहा है, आप प्लीज़ उसे अपने साथ खाना खिला दीजिए, वरना ये मेरा दिमाग ख़राब कर दिया है कुछ दिनों में, ये बिल्कुल भी खाना नहीं खाता। मैंने आपके अंकल से लड़ झगड़ के यहाँ पे रखा है मेरे बेटे को, और अगर आपके बच्चे को या फिर मेरे बच्चे को कुछ हो गया तो आपका अंकल मुझे बहुत मारेगा। मैंने लिटरली उनके साथ बहुत ज़्यादा ही झगड़ा किया है यहाँ पे रुकाने के लिए इसको, लेकिन ये मेरी बात समझ ही नहीं रहा है, प्लीज़ उसे समझाइए ना। तो ना लैंसन बोलता है हूँ मैं समझाऊंगा, आप परेशान मत होइए। तो ना मैडम you ऐसा बोल के ना वहाँ से बाहर चली जाती है। मैडम you बाहर जाने के बाद ना लैन लैंसन विंग को खाना खिलाने लगता है। तो विंग ना पाउडर ले बना के बोलते मुझे नहीं खाना, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, I don't want to eat, I don't want to feel this heat, हाँ मुझे नहीं खाना। तो ना हांगजी बोलता है देखो यहाँ पे कौन है, तो विंग बोलता है यहाँ पे मेरा पेट है। तो बोलता है इसके अंदर क्या है, तो बोलता है आपका बेबी। तो बोलता है इसको भी खाना खाना है ना। तो विंग बोलता है आपको इसलिए खाना खिलाना है मुझे। तो ना लैंसन बोलता है देखो अगर तुम खाना नहीं खाओगे तो हमारा बेबी भी नहीं खाना खा पाएगा, तो तुम चाहते हो कि हमारे बेबी भूखा रहे। तो ना विंग बोलते नहीं मैं नहीं चाहता कि हमारा बेबी भूखा रहे। तो बोलते तो फिर क्यों नहीं खा रहे हो आप? तो विंग बोलता है क्योंकि मुझे ना अच्छा नहीं लग रहा है, मुझे ना ये स्मेल अच्छी नहीं लग रही है, मुझे ना इसका टेस्ट अच्छा नहीं लग रहा है। तो ना लैंसन वो खाता है अच्छा तो है तुम्हारे जैसा मसालेदार तुम जैसा पसंद करते हो।
तो विंग बोलता है नहीं मुझे नहीं खाना। तो ना लैंसन ना अपना फूड जो बॉइलिंग फूड रखा हुआ था, सबको पता है कि लेंस बॉइलिंग फूड ही खाता है, तो लैंसन अपना बॉइलिंग फूड विंग को खिलाने लगता है। तो विंग ना खाने लगता है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही थी क्योंकि लैंसन ने देखा था कि उसे जब वो स्मेल वाली चीज़ें वो खाना खिला रहा था विंग को, वो मतलब उसका मुंह मुंह बन रहा था और वो वॉमिटिंग जैसा हो रहा था उससे, इसीलिए लैंसन को पता चल गया था कि अभी वो मसालेदार चीज़ें नहीं खा पाएगा, तो इसीलिए ना विंग को उसका फूड खिलाता है। तो विंग ना वो खाने लगता है। तो ना जब वो खाना फिनिश हो जाता है और उसका पेट भर जाता है और वो सब बस मुझे और नहीं खाना। तो ना मैडम you अंदर आती है और बोलती है कि आप लोग दोनों को और कुछ चाहिए। तो ना जब देखता है कि विंग का फूड वैसे का वैसा है, लैंसन का फूड ख़त्म है, तो ना विंग के ऊपर मैडम you चिल्लाने लगती है, तुमने खाना क्यों नहीं खाया, हाँ तुम्हें तुमने अपने हस्बैंड की, तुमने अपने जांगफू की भी बात नहीं मानी विंग, तुम बहुत ज़्यादा ही बदतमीज़ होते जा रहे हो। तो ना लैंसन बोलता है नहीं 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 उसने खाना खा लिया। तो बोलता है वो तो आपका, तो बोलता है हाँ मैंने उसे अपना खाना खिला दिया। तो मैडम you बोलते क्यों, वो आपका था उसके लिए तो अलग। तो बोलते वो नहीं खा पा रहा था, वो मेरा वाला खाना खा पा रहा था, इसलिए तो मैंने उसे खिला दिया। तो मैडम you बोलती है तो मैं आपके लिए खाना बना खाना दोबारा से भिजवाती हूँ। तो लैंसन बोलते नहीं मुझे और कुछ मुझे नहीं खाना, मुझे मैं अभी ओके हूँ। तो ना विंग बोलता है नहीं मैम आप खाना भिजवाओ, मुझे याद नहीं था वरना मैं नहीं खाता। तो मैडम you बोलती है हाँ मैं भिजवाती हूँ, तुम अपने जांगफू को खिला दो, तुम तुम्हारे जांगफू ने तुम्हें खिला के दिया, अभी तुम जांगफू को खिला के दो। तो विंग बोलता है हाँ मम्मा अब भेज दो। ऐसा बोल के मैडम you बाहर चल जाती है और डिसिपल को दोबारा से वांगजी का खाना भिजवाती है। तो ना लैंसन बोलता है नहीं विंग मुझे नहीं खाना, मैं मेरा। फिर विंग बोलता है मुझे पता है कि आपके हाथों पे दर्द हो रहा है, और ना वो उसके विंग लैंसन के हाथ लेता है और वहाँ पे चूमता है, और विंग ना लैंसन को खाना खिला के दे रहा था। तो लैंसन पीता है, खाता है, सूप पीता है और बॉइलिंग फूड खाता है, मतलब सब्जियाँ और क्या चावल वो खाता है। खाने के बाद ना उसका भी पेट भर जाता है और बोलता है मुझे बस और नहीं खाना। तो विंग बोलता है अच्छा ठीक है। तो ना एक डिसिपल को बुलाता है विंग और बोलता है सब लेके जाओ। तो विंग का बात बांध के वो सब लेके जाता है। तो विंग ना अपने जांगफू को लेटाता है और उसके बाहों में वो भी ले जाता है और बोलता है जांगफू प्लीज़ मुझे छोड़ के दोबारा मत जाना। तो विंग बो, लैंसन बोलता है मैं अपने अपने बनी को छोड़ के कहीं नहीं जाऊंगा। तो विंग बोलता है बनी कौन है? तो बोलते हैं मेरा बनी ये है ना जो मेरी बाहों में है। तो विंग बोलते हैं मैं बनी नहीं हूँ। तो बोलते हैं मेरा बनी तो अभी उछल कूद भी नहीं कर पाएगा। तो विंग बोलता है हाँ आपको पता है मैं अभी ना दौड़ नहीं सकता, मतलब उछल कूद नहीं कर सकता, यहाँ से वहाँ भाग नहीं सकता, मुझे पेड़ पे भी चढ़ने नहीं दे रहे सब लोग। तो ना बोलता है क्योंकि हमारे बेबी के लिए अच्छा नहीं है ना। तो विंग बोलता है सब लोग सिर्फ बेबी के बारे में ही सोचते हैं, मेरे बारे में कोई सोचता ही नहीं, कोई भी मुझसे प्यार नहीं करता। जांगफू आप भी नहीं, आप भी तो सिर्फ बेबी के बारे में सोच रहे हो, कोई भी मेरे बारे में सोचता ही नहीं। तो ना लैंसन बोलता है ऐसी बात नहीं है विंग, देखो अगर हमारे बेबी के बारे में सब लोग नहीं सोचेंगे तो किसके बारे में सोचेंगे, वो तो सबसे छोटा है ना, और तुम भी तो हमारे बेबी को कैरी कर रहे हो, और कितना ज़्यादा पता है ना कितना ज़्यादा रिस्की हो जाता है जब एक ओमेगा प्रेग्नेंट होता है, ये तुम्हें पता है, और तुम्हारी बॉडी भी तो कितनी ज़्यादा वीक है ना। तो तुम्हें क्या चाहिए कि हमारा बेबी अनहेल्दी पैदा हो? तुम चाहते हो कि हमारा बेबी बिल्कुल भी अच्छा ग्रो ना करे? तुम ऐसा चाहते हो? तो तुम तुम्हें जो चाहिए वो करो, तो मैं भी नहीं रोकूंगा और किसी को रोकने भी नहीं दूंगा तुम्हें। तो विंग बोलता है नहीं नहीं ऐसा नहीं है जांगफू, मैं चाहता हूँ कि मेरा बेबी अच्छे से ग्रो करे, लेकिन थोड़ा सा तुम मुझे खेलने तो दे ही सकते। तो बोलता अगर तुम खेलोगे, सपोज तुम खेलने जाओ और तुम्हारा बैलेंस बिगड़ जाए, फिर क्या होगा, फिर हमारे बेबी का क्या होगा पता? तो विंग बोलता है लेकिन जांगफू मैं संभाल के खेलूँगा ना। तो ना विंग लैंसन बोलता है अच्छा ठीक है तुम खेलने जाते हो, मैं तुम्हें खेलने जाने दूँगा, लेकिन मुझे ये बात श्योरिटी दो तुम गिरोगे नहीं, तुम्हें चोट नहीं आएगी। तो ना विंग बोलता है इसमें श्योरिटी कैसे दे सकता हूँ, मतलब कुछ भी तो कैसे भी हो सकता है। तो विंग लैंसन बोलता है एग्जैक्टली कि कहा कभी भी कुछ भी हो सकता है, हम कुछ भी रोक नहीं सकते, लेकिन हम ज़्यादा क्या बोलते हैं उसको गाइस, हम उसको ज़्यादा खींच नहीं सकते, लेकिन हम रोक नहीं सकते, हम सतर्क तो रह सकते हैं ना कि हमें ये तो पता है ना कि अगर हम ऐसा कुछ करेंगे हमें चोट आने की संभावना है। तो विंग बोलता है अच्छा ठीक है ठीक है, लेक्चर मत दीजिए, मुझे पता चल गया है कि मुझे नहीं जाने मिलने वाला। तो लैंसन बोलता है ऐसी बात नहीं है विंग, मैं सिर्फ तुम्हें बताना चाहता हूँ कि ये हमारे बेबी के लिए। तो विंग बोलता है सिर्फ हमारे बेबी के लिए सब कुछ होगा। तो ना लैंसन बोलता है तो तुम क्या चाहते हो, किसके लिए हो? तो विंग बोलता है मेरे लिए भी तो हो सकता है ना। तो मैं फिर ना लैंसन बोलता है अच्छा ठीक है, तुम्हें जो करना है वो करो, लेकिन ये श्योरिटी दो बेबी को और तुम्हें कोई चोट नहीं आएगी, तो तुम कुछ भी कर सकते हो। तो ना विंग ना थोड़ा सा चुप रहता है क्योंकि उसे अभी कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो करे तो करे क्या, वो प्रॉमिस नहीं कर सकता क्योंकि खेल में चोट लगती रहती है सबको, और ये बहुत ज़्यादा अगर उसने प्रॉमिस किया और उसे चोट लग गई तो उसको लेने के देने पड़ जाएंगे। लैंसन का गुस्सा उसे पता है कि कितना भयंकर होता है। लैंसन इतना गुस्सा हो जाता है कि कभी भी कुछ भी कर सकता है। अभी वो उसके साथ बहुत अच्छे से बात कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि वो विंग उसका फ़ायदा उठाए। वो चाहता है कि विंग और बेबी सेफ रहे। तो विंग समझ जाता है। तो विंग बोलता है गगा मैं आपसे कुछ पूछूं? तो लैंसन बोलता है पूछो। फिर बोलता है लैंसन बोलता है वेट ए मिनट, मैं तुम्हारा गग्गा कैसे हो गया? तो ना विंग बोलता है सॉरी सॉरी सॉरी, मैं जियांगचेन गग्गा के साथ ही बातें कर रहा था ना, तो मेरे दिमाग में गग्गा गग्गा ही चल रहा था, सॉरी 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 जंगफू, सॉरी सॉरी ना जंगफू, माफ़ कर दो। तो विंग लैंसन बोलता है हाँ हाँ, सिर्फ ऐसे ही माफ़ी मांगते रहो क्यूट तरीके से और मैं तुम्हें माफ़ करता रहूँ और मुझे परेशान करते रहो तुम। तो विंग बोलता है जंगफू, फिर बोलता है क्या है? फिर ना विंग बोलता है लव you. तो ना लवांग जी बोलता है लव you to. तो ना वो दोनों ही सो जाते हैं। फिर पूरा का पूरा मतलब शाम वो दोनों सोते रहते हैं क्योंकि लैंसन दोपहर के चार बजे आया था, तो चार बजे साढ़े चार बजे तक तो नहाया धोया खाना खाया, पाँच बज गए। तो छः बजे से लेके रात के नौ बजे साढ़े नौ बजे तक वो दोनों सोते हैं। तो दोनों को फिर उनको नींद टूटती है, तो लैंसन और विंग बाहर आते हैं और सबसे मिलने के लिए जाते हैं। तो ना लैंसन मतलब जैंग फैमिया से भी मिलता है और बोलता है कि उसको क्या क्या उसने किया और क्या क्या हुआ, तो उसने किस किन किन को बचाया, तो वो वो सब बता रहे थे मतलब जैंग फैमिया को। और विंग ना पाउटी लिप बना के अपने भाई को बोल रहा था ग ग ग मुझे दांग होलू खाना है। तो जैंग जैंग चेन बोलता अच्छा ठीक है मैं कल ला के दूँगा। तो बोलता मुझे अभी खाना है। तो जैंग फैमिया मतलब जैंग चेन एक गुस्से वाली लुक देख के बोलता अच्छा ठीक है मैं जा रहा हूँ, ऐसा बोल के ना वो तांग होलू लेने के लिए चला जाता है। तो मैं चैन मतलब वो खा बोल रहा था कि ठीक है मैं जा रहा हूँ, वो फिर चला जाता है। फिर कुछ दिन ऐसे बीतते हैं। लैंसन और विंग की शादी मैडम you बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज कर रही थी। विंग का ना टमी शो हो रहा था, अभी उसका साढ़े चार महीने का था, फिर भी टमी शो हो रहा था। तो ना डॉक्टर्स बोलते हैं कि विंग के अंदर ट्विंस बेबी है, मतलब फिजिशियंस बोलता है कि उसके अंदर ट्विंस बेबी है। तो लैंसन तो इतना खुश हो जाता है। उसका अंकल जब सुनता है, वो तो उड़ के आया था, वो कल्टीवेटर था तो उड़ के ही आएंगे, उड़ के मतलब गुसू से लेंस मतलब जियांग सेक्ट आ गए थे और बोल रहे थे जल्दी से जल्दी शादी कराओ मुझे लेके जाना है। वो पागल हो गए थे वो अंकल। तो ना सब लोग मैडम you ना बोलते हैं अच्छा ठीक है ठीक है ऐसा भी मत करो। तो ना लैन कुरन बोलता है कि तुम्हें कैसे पता, तुम्हारे पास तो है अभी तक, जब तुमसे मैं लेके चला जाऊंगा फिर तुम्हें पता चलेगा कि कितना तकलीफ़ होता है। तो बोलते हैं जय मतलब मैडम you बोलते हैं मुझे पता है कि कितना तकलीफ़ होता है, मेरा बेटा मुझसे दूर रहा है तो मुझे पता है कि क्या हो रहा है क्या नहीं, तो तुम चुप ही रहो। तो लैन कुरन बोलते तुम ज़्यादा बहुत ज़्यादा बोल रही हो। तो बोलते हैं मुझे बोलने का हक है, मैं उसकी ग्रैंड माँ हूँ। तो बोलते हैं मैं भी ग्रैंड पा हूँगा उसका। तो ना बोलता अच्छा ठीक है ठीक है। तो विंग ना अपने मॉम और अंकल को लड़ते हुए देख के ना वो बहुत हंस रहा था। तो वहाँ पे लैंसन आता है, तो उसका अंकल बोलता है लैंसन जल्द से से जल्द ये सब ख़त्म करो और मुझे जल्द से जल्द विंग को अपने सेक्ट लेके जाना है। तो विंग बोलता अच्छा ठीक है। वो ना थोड़ा सा पाउटी लिप बनाता है क्योंकि उसको जियांग सेक्ट ज़्यादा अच्छा लगता था। यहाँ पे चहल पहल होती थी, उसे रूल्स नहीं मानने पड़ते थे, उसको जो जो दिल करता था वो करता था, तो इसलिए ना उसे बहुत ज़्यादा ही बुरा लगता है। तो लैंसन ना बोलता है अच्छा ठीक है अंकल मैं मॉम से बोलूँगा। तो बोलता है अच्छा ठीक है। फिर ना वो जियांग मतलब जियांग चैन विंग के लिए हर कुछ ना कुछ लाता रहता, लैंसन भी कुछ ना कुछ लाता रहता, यानली बना के खिलाती, मैडम you बना के खिलाती, लेकिन वो कुछ नहीं खा पाता था। जो उसको स्मेल आती थी ना, फूड की स्मेल वो नहीं ले पाता था। तो ना विंग अंकल से बेबीज़ की बुराई करता है, बोलता है आपको पता है मुझे स्पाइसी चीज़ें खानी थी लेकिन ये बेबीज़ मुझे खाने नहीं देते। तो बहुत ज़्यादा शोर गोर हो रहा था। तो वहाँ पे ना कुछ मतलब अनयूजुअल चीज़ें हो रही थी। लैंसन मतलब भाप रहा था कि कुछ ना कुछ तो होने वाला है, और वो ना मतलब बहुत ही ज़्यादा चौकन्ना था। जियांग चैन भी चौकन्ना था, यानली भी चौकन्नी थी, क्योंकि उसे कुछ ना कुछ तो गड़बड़ लग रहा था। वो ना बीबिंग के अराउंड ही रहते थे। फिर वहाँ पे लैन कुरन लैन शिचैन आ जाते हैं और लैन शिचैन को भी कुछ ना कुछ तो फील हो रहा था जो उससे ना उन लोगों को बिल्कुल भी सही नहीं लग रहा था।
वो मतलब वो पकड़ नहीं पा रहे थे क्या चल रहा है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उनको फील नहीं हो रहा था, वो कल्टीवेटर्स है, वो मतलब थोड़ी सी अनयूजुअल चीज़ें वो सेंस कर पाते थे। विंग तो अपने मॉम डैड के साथ बहुत मस्ती करता था, वो लेटस बैठ जाता था, यहाँ से वहाँ भागता रहता था। तो ना लैंजन उसे हमेशा डांटता, तो ना विंग ना रोने लगता, तो ना वहाँ पे जियांग चेन आके लैंजन को डांटता। फिर लैंजन बोलता कि उसने क्यों डांटा, फिर ना लैंजन से जियांग चेन माफ़ी नहीं मांग के विंग को डांटने लगता और बोलता कि वो तो सही बात ही कर रहा था, तुम ऐसे क्यों कर रहे हो, हाँ तुम हमेशा से ऐसा नहीं कर सकते विंग, तुम्हें हमारी बात सुननी पड़ेगी, you have to listen to us because of you are your baby. तो ना विंग बोलता हम्म आप लोग कितने बुरे हो। तो बोलते हैं हाँ हम बुरे हैं, हम बुरे ही रहेंगे और तुझे हमारी बात सुननी पड़ेगी, you have to listen to us. तो विंग बोलता अच्छा ठीक है ठीक है, ऐसा बोल के ना वो मुंह फुला लेता है। फिर मैडम you आती है और अपने डिस्पोल्स को बोलती है कि विंग के पैरों को मसाज दे दे। तो ना लैंसन बोलता है मॉम मतलब माँ रख दीजिए, मैं उसका मसाज कर दूँगा। तो विंग बोलता है नहीं। फिर बोल लैंसन बोलता है कि क्यों? तो विंग बोलता है कि नहीं आपसे मैं नाराज़ हूँ। तो ना लैंसन बोलता है मैंने तुम्हें डांटा क्योंकि तुम गलत थे ना बेबी। तो बोलता है नहीं मैं गलत नहीं था, आप बुरे हो। तो ना लैंसन ना बोलता अच्छा ठीक है मैं बुरा हूँ, प्लीज़ माफ़ कर दो, सॉरी। तो ना लैंसन बोलता है ऐसा। तो विंग बोलता अच्छा ठीक है। तो बोलता अच्छा ठीक है। तो विंग बोलते मुझे ना तांगोलो चाहिए, मुझे क्लैनी फ्लॉस चाहिए, मुझे बुड्ढी के बाल चाहिए। तो ना वो बोलता है लाला जियांग चेन बोलता है वो दोनों एक ही होते हैं, कैंडी फ्लॉस और बूढ़ी बुड्ढे के बाल। तो विंग बोलता है अच्छा ठीक है ठीक है, मुझे चॉकलेट्स चाहिए, मुझे मिठाई चाहिए, मुझे बहुत सारे कपड़े चाहिए क्योंकि मुझे ये कपड़े फिट नहीं आ रहे। तो बोलते हैं क्या तुम्हें तुम्हारे रोब्स फिट नहीं आ रहे? तो लैंसन बोलता है कि क्या सच में? तो बोलता है मुझे मेरे रोब्स फिट नहीं आ रहे, पता है आपको मैं मोटा दिख रहा हूँ, मुझे ना लूज लूज चाहिए जो मुझे मोटा ना दिखाए। तो बोलता है सब लोग ना हंसने लगते हैं कि हाँ ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि वो मोटा दिख रहा है और बहुत गोलू मोलू सा दिख रहा है। तो सब लोग ना हंसने लगते हैं। तो बीइंग मुंह फुला के बोलता है सब लोग मुझ पे हंस रहे हो ना, मैं मोटा हो गया हूँ इसीलिए। तो अपने बेबी वहाँ पे हाथ रख के बोलता है देखा बेबी तुम लोगों की वजह से सब लोग मुझ पे हंस रहे हैं, तुम जब बाहर आओगे ना सब लोगों को तंग करना, अपने अंकल को, अपने पापा को, अपने अपने ग्रैंडफादर को, फादर को, ग्रैंड माँ को।
सबको। तो फिर ना मैडम ये बोलती हाँ जैसे तुम हमें परेशान कर रहे थे करते थे। तो विंग बोलता मैं कहाँ परेशान करता था आपको, मैं अभी भी परेशान नहीं करता, मैं एक अच्छा बच्चा था। तो मैडम ये बोलती हाँ तुम अच्छे बच्चे थे, तुम्हें लेके मुझे सारा दिन भागना पड़ता था। यानली और चिंचा ने भी मुझे इतना परेशान नहीं किया जितना तुमने परेशान किया है। तो विंग ना मुँह फुला के बोलता हूँ कोई भी मुझसे प्यार नहीं करता। तो वहाँ पे लैन शिचन बोलते प्लीज़ हमारे अश्विन को ज़्यादा परेशान मत कीजिए, वो बहुत अच्छा बच्चा है, वो सबकी बात मानता है, है ना। तो ना लैंसन विंग जाके शिचन को हग करके बोलता है आप बेस्ट हो, आपने मुझे कभी नहीं डांटा, सब लोगों ने मुझे डांटा है लेकिन आप कभी नहीं डांटते, आप जो भी मैं करता कहता हूँ आप सुन लेते हो। तो ना <clears throat> फिर मैडम ये बोलती हाँ तुम वो तो अच्छे ही लगेंगे क्योंकि तुम्हारी हर एक बात सुनते रहते हैं, तुम्हारी हर एक जो चीज़ मानने वाली नहीं है वो भी मान लेते हैं। तो विंग मुँह फुलाता है और दूर से कोई डीमन ये सब देख रहा था और बोल रहा था खुश हो जाओ, अभी तो खुश होने की ही बारी है, तुम लोगों को मैं समझाऊंगा कि कैसे क्या करते हैं, you are have to pay for this. तो ऐसा बोल के ना <clears throat> वो डीमन विंग के ऊपर हावी होने लगता है, वो विंग के इर्द गिर्द घूमने लगता है। तो ना लैन शिचन चौकन्ने हो जाते हैं, तो ना वो सबको इशारा देते हैं। तो लैन शिचन ना उस डीमन का गला पकड़ लेते हैं और विंग से दूर फेंक देते हैं। विंग तो डर जाता है। फिर लैंसन ना विंग के पास आता है और उसे हग कर लेता है, बोलते कुछ नहीं हुआ कुछ नहीं हुआ, जस्ट काम डाउन। तो ना लैन शिचन उस डीमन से पूछते हैं तुम्हें किसने भेजा है, तो ना बोलते मैं नहीं बताऊंगा। तो ना वहाँ पे जियांग चेन बोलता है जल्द से जल्द बताओ वरना मैं तुम्हारी जान ले लूँगा। वो जीडियन दिखाता है तो वो डीमन नहीं डरता, वो बोलता है मैं अपने मालिक से गद्दारी कभी नहीं करूँगा, मैं उससे हार्म करके रहूँगा। ऐसा बोल के वो कुछ फेंकता है विंग की तरफ। तो ना लैंसन ना अपना गुच्ची निकालता है, जियांग चेन अपना जीडियन और <clears throat> मतलब क्या बोलते उसको गाइस, मतलब गुचिन और लैन शिचेन का फ्रूट, ऐसा सब लोगों का अपने अपनी तलवारें चीज़ें निकाल के वो चीज़ें को वो रोक लेते हैं। वो रोक लेने के बाद ना विंग मतलब उस बार को मतलब सब लोग रोक लेते हैं। तो विंग ना डर जाता है और लैंसन की बाहों में कोलैप्स हो जाता है। और ना विंग बहुत डर गया था, उसे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था कि वो करे तो करे क्या, उसको ना बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था। वो उसे मतलब ये सब हो क्या रहा है, उसके मतलब सर घूम रहा था, घूमते घूमते वो कोलैप्स हो गया था।
तो लैंसन ना उस आ, मतलब बातें निकालना चाहता था, लेकिन वो डीमन बिल्कुल भी नहीं बोल रहा था, कुछ भी नहीं बोल रहा था। तो ना जियांग चैन ना अपना जीडियो निकाल के उससे मार देता है। तो ना लैंस मतलब लैंसन जियांग चैन को गुस्से में देखता है। तो ना लैन शीचैन बोलता है इसमें इसकी उनकी कोई गलती नहीं है, ये डीमन नहीं बोलेगा, मुझे पता है ये कहाँ का है, ये when sect का है, when sect का लोगो है इस पर, मैंने मार्क देखा था। तो बोलता है वैंग सेक्ट मैंने तबाह कर दिया था भाई। तो बोलता है कोई ना कोई तो बच गया है और जो हमें हमारी कमज़ोर कड़ी को तकलीफ़ देना चाहता है, और मैं हमें बहुत ज़्यादा ही विंग का ध्यान रखना होगा। उन्हें पता चल गया है कि विंग हमारी कमज़ोर कड़ी है और हमें ये सब बहुत ज़्यादा ही मतलब सावधानी से करना होगा भी लैंसन। तो ना लैंसन ऐसा बोलता है। तो लैंसन ऐसा बोलने के बाद मतलब लैंसन बोलता है कि भाई हम कैसे पकड़ेंगे उन्हें। तो बोलता है पकड़ में आ जाएगा, उसका चेला को मार दिया है, अभी वो गुस्से में पागल हो जाएगा और गुस्से में लोग अपनी दिमाग नहीं लड़ाते। ऐसा बोल के ना लैन शिचन वांग जी को बोलता है शांत हो जाओ और विंग के आसपास ही रहना। और लैन शिचन समझाते हैं कि सब लोगों को क्या क्या करना है, क्या क्या नहीं करना है, और कितना मतलब सब लोगों को बुलाया था लैंसन ने when sect के न्यू हायर को, वेनिंग को वेनिंग को लैंसन ने न्यू हायर कोशिश कर दिया था। वैन रूहान के दोनों बेटे को मतलब मार ही दिया था, वैन रूहान को मार दिया था, जिन रूलान को, जिन जुशन के डैड को मार दिया था। और मतलब उनने उनने जिन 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 लोगों की गलती थी उन उन लोगों को लैंसन ने मौत के घाट उतार दिया था। तो इसीलिए न्यू न्यू हायर्स थे वो भी जिन सेक्स में आते हैं, जिन सेक्स से, वन सेक्स से, नी सेक्स से, शू सेक्स से, मो सेक्स से, और भी बहुत सारे सेक्ट थे, वहाँ से भी लोग आते रहते हैं, क्योंकि सब लोगों को पता था कि लैंसन और विंग की शादी हो चुकी है। लेकिन लेकिन अनाउंसमेंट हो गई थी, लेकिन कोई भी मतलब रिचुअल नहीं, मतलब सबके सामने रिचुअल्स नहीं हुए थे। तो इसलिए मतलब मैडम यूँ चाहती थी, इसलिए सब लोगों को बुलाया था। तो सब लोग आते, सब लोग आने के बाद ना बीइंग मतलब इतना प्रिटी लग रहा था वहाँ पे ना, मतलब वेंचिंग ना भी लैंसन के ऊपर उसका दिल आ गया था। जब उसने देखा था, जब लैंसन वहाँ पे युद्ध करने गया था तो वेंचिंग ने लैंसन को युद्ध करते हुए देखा था, तो वो बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस्ड हो गई थी और उनके ऊपर दिल आ गया था उनका। जब उन्हें उसे पता चला कि लैंसन किसी और को बिलोंग करता है, उसका दिल टूट गया था और ना वो बहुत ज़्यादा ही रोई थी। फिर दूसरी तरफ जब वो विंग की लैंसन की शादी में आती है और उसे पता चलता है कि मतलब वो पापा बनने वाला है, उसका दिल और टूट जाता है और वो बिखर जाती है। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो करे तो करे क्या, उसे ना बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था। इसीलिए ना उसे बहुत ही ज़्यादा हर्ट फील होता है विंग मतलब बेंचिंग को, लेकिन वो अपना दिल को ही रोक लेती है। तो ना वहाँ पे विंग और लैंसन की शादी का बैंक्यूट रखा गया था। शादी तो पहले ही हो गई थी, बैंक्यूट रखा था। सब लोग वहाँ पे विंग और लैंसन को बधाई दे रहे थे, उनकी बच्चों की भी और उनकी शादी की भी। तो इसीलिए ना सब लोग बहुत ज़्यादा खुश थे। विंग तो बहुत खुश था, उसे बहुत सारे गिफ्ट्स मिलने वाले थे, मिल रहे थे। वहाँ पे न्यू हुसैन भी आता है जो उसका दोस्त है, तो न्यू हुसैन भी आता है वहाँ पे। वेंचिंग भी एक ओमेगा थी, न्यू हुसैन भी एक ओमेगा थी, और वहाँ पे मम्मियाँ भी आती है और मम्मियाँ भी एक ओमेगा थी। मम्मियाँ जब विंग को देखती तो वो बोलते हैं आप बहुत क्यूट हो, तो वो बोलता है हाँ मुझे पता है मैं क्यूट हूँ। तो विंग ने ऐसे बोलता है और वो बहुत प्रिटी लग रहा था। उसकी गोल्ड ज्वेलरीज ज़्यादा भारी भारी नहीं थे, बहुत ही सिंपल लेकिन बहुत ज़्यादा महंगे और एलिगेंट थे। वहाँ पे मतलब रत्न लगे हुए थे। लैंग सेक्ट का पुरान है तो होगा ही। तो ना लैंग सेक्ट के न्यू हायर के मतलब अनाउंस कर दिया गया था, वो लैन चैन वहाँ के मास्टर रहेंगे और लैंसन वहाँ का कुल प्रमुख। तो ऐसे डिसाइड हुआ था क्योंकि लैन चैन चाहते थे कि वो कुल प्रमुख ना रहे, वो अभी इन सब चीज़ों को नहीं हैंडल करना चाहता था। लेकिन जब तक इनकी डिलीवरी नहीं होगी तो वो काम करेंगे लैंड सेक्ट की। जब इनकी डिलीवरी हो जाएगी, उनका बच्चा थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, तो लैन चैन मतलब लैंड मास्टर की पोजीशन ले लेंगे और लैंसन लैंड सेक्ट का क्या बोलते हैं कुल प्रमुख बन जाएगा। तो लैंसन ऐसा ही डिसाइड कर रहा था। तो वहाँ पे सब लोग ना बहुत खुश हो रहे थे, विंग भी बहुत खुश हो रहा था। तो अचानक से एक तलवार ना विंग की तरफ आ रही थी और सब लोग पहले से चौकन्ने थे। तो लैंस मतलब लैन शिचैन, लैन कुरैन, जियांग चैन लैन मतलब यान ली और लैन मतलब क्या बोलते हैं लैंजन लैंजन के ससुर जियांग फैमिया भी वो एकदम चारों तरफ से घेर लेते हैं विंग को। और वहाँ पे ना वेन शू आता है, वेन रूहान का बेटा, और बोलता है कि तुमने मेरे पापा को मारा और मेरी खुशियाँ लेना, मैं तुम्हारी खुशियाँ ले लूँगा। वो ना विंग के ऊपर अचानक से तो मतलब वार करती ही रहता बार करती ही रहता है। तो इसलिए ना वो सब लोग बिजी थे, तो विंग ना एकदम मतलब बैठ जाता है। तो वहाँ पे ना नी हुसैन विंग के सामने आ जाता है, नी मिंगजू भी लड़ने लगते हैं, सब लोग लड़ने लगते हैं क्योंकि विंग को प्रोटेक्ट करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी था। तो वो वही कर रहे थे, तो विंग को प्रोटेक्ट कर रहे थे सब लोग। नी हुसैन तो एकदम विंग के सामने ही रह रहा था। तो ना ये देख के लैन शिचैन को बहुत अच्छा लगता है। वहाँ पे ममिया भी लड़ने लगती है और ये देख के यानली को बहुत अच्छा लगता है। तो वहाँ पे वेनचिंग भी लड़ने लगती है विंग की, मतलब वो तीनों ओमेगास विंग को घेर के रहे थे और सब लोगों को मतलब मारने के लिए जाना पड़ रहा था, विंग को अकेले छोड़ना पड़ रहा था, लेकिन वो दो तीनों ओमेगास विंग को अकेला ही नहीं छोड़ रहे थे। तो वेनचिंग जब ये कर रही थी तो जियांग चेन को बहुत अच्छा लग रहा था, जियांग चेन बहुत इम्प्रेस हो रहा था। तो ना वेनशू को लैंजन मार देता है, मार देने के बाद सारे पपट्स मर जाते हैं। तो ना विंग बहुत डर गया था। तो लैंजन विंग के पास भाग के जाता है, बोलता है विंग क्या हुआ? तो विंग बोलता है देखो ना ये ये क्या हुआ, यहाँ पे क्या चल रहा है, मुझे मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। तो विंग कोलैप्स हो जाता है। तो ना सारे फिजिशियन आते हैं, फिजिशियन आने के बाद ना विंग को चेक करते हैं तो ना बोलता है कि वो थोड़ा सा डर गए हैं, यही है। तो ना वहाँ पे सब लोग ना बोलते हैं कि हमें चलना चाहिए। तो मैडम ये बोलते बिल्कुल नहीं, आप सब लोगों को बहुत चोट आई है, खरोच आई है, जब तक आप ठीक नहीं हो जाते आप जियांग साइड के मेहमान हैं, प्लीज़ रहिए। तो वहाँ पे सब लोग वहाँ पे मान जाते हैं। तो ना लैंजन लैन शिचन बोलते हैं नी मिंगजू से कि वो आप उसके भाई का हाथ मांगने चाहते हैं उनके अंकल को बोल के। तो ना यानली और जियांग चेन भी अपने मॉम डैड को बोलते हैं कि वो वेनचिंग को और जियांग चेन वेनचिंग को और यानली मेमिया को पसंद करने लगी है। तो उन लोगों की शादी तय करवा देते हैं। तो बोलते हैं तीनों शादी के साथ करें तो बहुत अच्छा होगा। तो तो सब लोग हाँ बोल देते हैं। फिर मतलब सब लोग सारे ओमेगास भी हाँ बोल रहे थे क्योंकि उनको भी अपने अपने अल्फाज बहुत पसंद आए थे, तो इसीलिए उन दोनों का मतलब उन तीनों का शादी हो जाता है। तो विंग ना मुँह बना के बोलता है कि सब लोग शादी कर लिए, मैं कोई डांस नहीं कर पाया, मुझे नाचना था मेरी शीशी की गग्गा की शादी में, मुझे लैन गग्गा की शादी में, शिचिन गग्गा की शादी में भी बहुत मस्ती करनी थी, आप लोगों ने बहुत गलत किया, मैं आप लोगों से नाराज़ हूँ। तो सब लोग हंसने लगते हैं विंग की इस क्यूटनेस पे। सब लोग ना बहुत ही ज़्यादा बोलते हैं ओ it's okay. तो ना ऐसे ही दिन बीतते रहते हैं। लैंसन को मतलब विंग को दो अल्फ़ा बेबी बॉयज़ होते हैं, एक का नाम लैंशू और एक मतलब सॉरी एक का नाम आइवन रखा जाता है और एक का नाम वांगशन रखा जाता है। और वो दोनों बहुत क्यूट थे और वो दोनों ही बहुत ही ज़्यादा क्यूट छवि से हुए थे। लैंसन विंग को लेके और भी ज़्यादा पोजेसिव हो गया था। सब लोग विंग को बहुत प्यार करते हैं। और मैं कहानी ये पे ख़त्म करती हूँ गाइस। ये कहानी का यही हैप्पी एंडिंग है। I hope आप लोगों को ये कहानी पसंद आई। ये मॉडर्न फैन फिक्शन नहीं, ये हिस्टोरिक फैन फिक्शन था गाइस, किसी को पता नहीं चला क्या। तो अगर नए हो तो प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करने में क्या जाता है यार, सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो और मेरे चैनल को बहुत प्यार करो guys. I love you guys. मैं बहुत मुश्किल से ये सब करती हूँ और आप लोग लाइक नहीं करते हो, कोई सब्सक्राइब भी नहीं कर रहे हैं, तो बहुत बुरा लगता है यार। इतनी मुश्किल से हम ये सब करते हैं तो आप क्यों नहीं करते। I love you guys, bye bye.